हेलो दोस्तों, welcome to Shiksha Vidhi. आज हम डिस्कस कर रहे हैं क्लास टेन का quadratic equation के M C Q, multiple choice question. ये एग्जाम में आने हैं और इसके साथ बेसिक भी करेंगे quadratic equation का। quadratic equation की स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है, देखिए a x square plus b x plus c equal to zero, ये इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म होती है। अब यहाँ पर कंडीशन ये है कि a is not equal to zero, अगर a zero हो गया तो ये quadratic equation नहीं बनेगी, तो a is not equal to zero ये होना चाहिए। यहाँ पे जीरो कभी ना आए a की जगह। जिसकी हाईएस्ट डिग्री टू होती है वो क्या होती है, quadratic equation. यहाँ पर इसकी जो डिग्री है क्वाड्रेटिक की वो क्या होगी, टू। कोई आपसे पूछे कि बताओ quadratic equation की हाईएस्ट डिग्री क्या होगी, टू। समझ में आ रही बात। और देखिए इसी में जैसे a x square plus b x plus c equal to zero, तो यहाँ पर इसी जैसे मैं quadratic equation बनाता हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे ये है एक्स स्क्वायर, यहाँ पर है seven x plus twelve equal to zero. तो यहाँ से जो x की वैल्यू निकलेगी वो आपको पता है भाई, पॉलिनोमियल में मैंने करवाया था, उसको हम क्या बोलेंगे, जीरोज। और यहाँ पर हम रूट्स भी बोलेंगे, क्या बोलेंगे, रूट्स। रूट्स क्या होंगे, वैल्यू ऑफ x। जैसे इसके फैक्टर बनाते हैं, अब इसके फैक्टर बनाओगे, हम यहां से लेते हैं भाई ट्वेल्व, ट्वेल्व के ऐसे फैक्टर बनाओ जिनका सम कितना हो, सेवन एक्स, कितना सम हो सेवन एक्स, प्रोडक्ट कितना हो ट्वेल्व, तो थ्री और फोर ये होंगे भाई। थ्री और फोर का मल्टीप्लाई क्या होगा, ट्वेल्व, थ्री और फोर का सम कितना होगा, सेवन एक्स, तो ये आ गया थ्री एक्स, यानी हम सेवन एक्स को ऐसे राइट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ से हम क्या करते हैं, एक्स कॉमन निकालते हैं, एक्स प्लस थ्री, यहाँ से फोर कॉमन निकालेंगे तो एक्स प्लस थ्री रहेगा, और सारे में से एक्स प्लस थ्री कॉमन निकालेंगे तो क्या बचेगा, x plus four equal to zero. तो यहाँ पर हम x plus three equal to zero लेंगे और साथ ही साथ ये दो फैक्टर की मल्टीप्लाई जीरो है तो हम कहेंगे या तो ये जीरो को इक्वल होगा या फिर x four plus four equal to zero होगा। तो यहाँ से x की वैल्यू माइनस थ्री आई और यहाँ से x की वैल्यू क्या आई, माइनस फोर। तो ये जो x की वैल्यू आई है ये क्या है, इसके रूट्स। तो यहाँ पर रूट्स कितने आ रहे हैं, दो रूट्स आ रहे हैं भाई। तो क्वाड्रेटिक quadratic equation के दो जीरोज होते हैं तो तो यहाँ पर भी एटमोस्ट क्या होंगे, दो रूट होंगे भाई। समझ में आ रही बात। तो हम इनको रूट्स बोलेंगे। तो यहाँ पर रूट्स क्या आए हैं, minus three and minus four, और यही जीरोज कहलाएंगे quadratic equation के। ठीक है, और देखिए अभी हमने x square plus seven x plus twelve equal to zero लिया और वो कह दे यहाँ पर गिवन कर दे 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 कि इसका जो वन रूट है, जो वन रूट है वो क्या है, माइनस थ्री। ठीक है, और यहाँ पर यहाँ पर इसको हटा देता है वो, और इसकी जगह मैंने k, ये k हमने यहाँ पर पुट कर दिया। हमसे पूछेगा अगर वन रूट माइनस थ्री है तो k की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए आप क्या करो, ये जो रूट होता है ये क्या होता है, x की तो वैल्यू होती है, तो हम x की जगह इसको पुट कर देंगे माइनस थ्री को, तो माइनस थ्री का square k minus three plus twelve equal to zero. ठीक है, तो ये बनेगा नाइन, ये ये क्या बनेगा माइनस का three k plus twelve equal to zero, और ट्वेल्व और नाइन कितना हो गया भाई, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन, और यहाँ पर ये माइनस, अच्छा ये ट्वेंटी वन उधर जाएगा तो माइनस का होगा, और माइनस का थ्री के, माइनस से माइनस कैंसिल, और ट्वेंटी वन को आप थ्री से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा सेवन। तो देखिए मैंने यहाँ पर सेवन हटाकर के पुट किया था, तो ऐसे क्वेश्चन बना दिया जाएगा, ऐसे एम सी क्यू बना दिया जाएगा कि एक रूट देगा और यहाँ पर कहीं ना कहीं के डाल देगा और के की वैल्यू पूछी जाएगी। समझ हमारी बात। तो जब भी वो कहे कि एक रूट ये है तो इसका मतलब x की वैल्यू, जो x की वैल्यू आती है दो, जो जीरोज आते हैं वो क्या होते हैं, रूट्स होते हैं, और वो उस इक्वेशन को, quadratic equation को सेटिस्फाई करेंगे ही करेंगे दोनों के दोनों। आप माइनस फोर भी यहाँ पर करोगे तब भी यही आंसर आएगा, के की वैल्यू सेवन ही आएगी। समझ हमारी बात। और देखिए a x square plus b x plus c equal to zero, तो यहाँ पर sum of roots, sum of roots होगा माइनस बी अपॉन ए। ठीक है, यहाँ पर ये बी है भाई, माइनस में लेंगे, अपॉन में क्या करेंगे ए। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होगा, सी अपॉन ए। ठीक है, समझ हमारी बात। और हमें quadratic equation बनानी हो तो हम क्या लेंगे यहाँ पर, x square minus sum of roots, ये बातें हम डिस्कस कर चुके हैं वैसे, into x plus में प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। ठीक है, तो ये बातें आपको पता होना चाहिए। जब भी आपको quadratic equation बनानी हो तो हम ये मेथड यूज करेंगे, ये वाला। ठीक है, और सम ऑफ रूट्स निकालना तो minus b upon a, product of roots निकालना तो सी अपॉन ए। अब हम क्या करते हैं कि जो quadratic equation है, आपने देखा होगा कि कई बार फैक्टर नहीं बन, बना पाते हम, तो उसको किस मेथड से सोल्व करते हैं, minus b plus minus b square minus four a c का under root upon two a, उस मेथड से सोल्व करते हैं। तो देखिए वो हम फॉर्मूला तैयार कर रहे हैं। यहाँ पर क्या करते हैं, ए से दोनों तरफ डिवाइड करते हैं। यहाँ पर डिवाइड करेंगे ए से तो ये तो एक्स स्क्वायर बच जाएगा और ये b x upon a c upon a equal to zero. तो ये जो मैं मेथड यूज कर रहा हूँ अभी, एक फॉर्मूला तैयार कर रहा हूँ, और जो अभी मेथड यूज कर रहा हूँ ये आप इस मेथड को हम बोलते हैं कंप्लीट स्क्वायर, एक परफेक्ट स्क्वायर बनाना। यानी quadratic equation को आप कंप्लीट स्क्वायर मेथड से भी सोल्व कर सकते हो, उसके रूट्स निकाल सकते हो। तो वही कर रहा हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर के साथ कोएफिशिएंट होगा उसको हटाएंगे, ठीक है, और कई बार हटाना भी नहीं पड़ता। यहाँ पर मैं हटा रहा हूँ ए को, ए को ए से मैंने दोनों तरफ डिवाइड कर दिया। अब मैं इसको परफेक्ट स्क्वायर ऐसे बना देता हूँ, b x upon two a ले लेते हैं, क्योंकि जब होल स्क्वायर अपॉन करेंगे तो ये टू कैंसिल हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर x नहीं आएगा, ये ये देखिए आप इसको आप ओपन करोगे तो ये ऊपर वाला सेम आएगा, चेक कर लेना, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ये जो b by two ए का होल स्क्वायर है और जो c by ए है उसको जीरो की तरफ ले लेके जाएंगे तो इनके साइन पलट जाएंगे। बी स्क्वायर, स्क्वायर भी ओपन कर देते हैं, फोर ए स्क्वायर और प्लस सी बाई ए क्या होगा, minus c by a. L C M भी ले लेते हैं इसका, एल सी एम कितना है बच्चों, फोर ए स्क्वायर, तो ये बनेगा b square minus four a c. अब क्या करते हैं, ये स्क्वायर हटाते हैं तो उस साइड से क्या होगा, plus minus under root, square हटा देते हैं भाई, स्क्वायर हटाएंगे तो plus minus under root b square minus four a c upon four a square. अब ऊपर वाले का तो अंडर रूट निकलेगा नहीं, वो तो एज it is रहेगा, b square minus four a c. और ये थोड़ा मिस्टेक हो गया, अपॉन में फोर ए स्क्वायर का अंडर रूट क्या होगा, टू ए। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये जो b by two ए है उसको हम उस तरफ लेके जाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा b upon two ए, और यहाँ पर क्या है बच्चों, पहले से plus minus under root b square minus four a c upon two a. अब इनका भी एल सी एम ले लेते हैं, ये आ गया L C M two a minus b plus minus under root b square minus four a c. तो देखिए ये फॉर्मूला तैयार हो चुका है। ठीक है, x क्या है यहाँ पर, x की जो वैल्यू आई वो क्या है, रूट्स। तो रूट्स निकालने का ये मेथड तैयार हो चुका है, minus b plus minus under root b square minus four a c. आप इसको प्लस माइनस को अलग अलग कर लो, x की वैल्यू एक तो ये आएगी minus b plus under root b square minus four a c upon two a, और दूसरा रूट क्या आया, माइनस बी और बीच में क्या लेंगे, minus under root b square minus four a c upon two a. तो ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए भाई, जब हमसे फैक्टर ना बनेंगे तो हम इसका यूज करेंगे। समझ में आ रही बात? ठीक है, अब क्वेश्चन करते हैं कुछ। जैसे ये क्वेश्चन है, the quadratic equation has degree, यानी quadratic equation की जो डिग्री होती है वो कितनी होती है, जीरो वन टू थ्री। कौन सा ऑप्शन होगा, अभी बताया था मैंने, कितनी होती है, टू, यानी सी ऑप्शन होगा। क्यूबिक इक्वेशन हो तो थ्री डिग्री, लीनियर इक्वेशन हो तो वन डिग्री, quadratic equation हो तो द्विघात, quadratic equation को हिंदी में क्या बोलेंगे, द्विघात समीकरण, उसकी डिग्री क्या होगी, हाईएस्ट टू। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, which of the following is not a quadratic equation. अब इनमें से भी बताना है कि कौन सी quadratic equation नहीं है। तो quadratic equation की पहचान क्या है, अभी तो किया है क्वेश्चन जिसकी डिग्री टू हो। ये देखिए, मैं थोड़ा आपको ये बता रहा हूँ कि कौन कौन सी quadratic इक्वेशन होती है। जैसे x square equal to three है तो ये quadratic इक्वेशन है भाई। X square plus two x equal to zero है, quadratic इक्वेशन है। क्यों है? क्योंकि डिग्री टू है भाई, डिग्री टू है। ये आ जाए x plus three equal to zero, तो ये quadratic इक्वेशन नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो डिग्री है वो वन है, टू होनी चाहिए। समझ हमारी बात? X cube plus seven x square plus x equal to zero, ये भी quadratic इक्वेशन नहीं है क्योंकि हाईएस्ट डिग्री यहाँ पर क्या है, थ्री है, टू आनी चाहिए। समझ हमारी बात? ठीक है, तो हमें सिर्फ एक्स स्क्वायर चाहिए, वही क्या होगी, quadratic equation होगी। तो चेक करते हैं फटाफट। हमें और से मतलब नहीं है, हमें क्या चाहिए, हाईएस्ट डिग्री टू चाहिए। तो देखिए मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, आप x और x की मल्टीप्लाई करो। यहाँ पर x और x की मल्टीप्लाई करोगे तो टू एक्स स्क्वायर आएगा, ठीक है। और उसे कोई मतलब नहीं है, टाइम बचाने के लिए बता रहा हूँ मैं आपको, पूरी मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। जब भी ऐसे क्वेश्चन आएगा, एमसीक्यू आएगा, मल्टीपल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएगा, तो टाइम हमारा कैसा बचेगा, कैसे बचेगा भाई कि x को टू एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आया टू एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पर यहाँ पर करेंगे राइट हैंड साइड में x की x के साथ multiply equal to x square, ठीक है। अब देखिए ये कैंसिल नहीं हो रहा है, कैंसिल नहीं हो रहा तो इसका मतलब एक्स स्क्वायर बचेगा बचेगा, तो ये हमारा क्या बनेगा, quadratic equation बनेगा ही बनेगा। नेक्स्ट चेक करते हैं भाई, बी ऑप्शन चेक करते हैं। यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, ठीक है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर एक्स स्क्वायर बनेगा नहीं, सिर्फ एक्स बनेगा, ठीक है, यानी हमारा एक्स स्क्वायर बच जाएगा। यहाँ देखिए जब आप होल स्क्वायर ओपन करोगे सी ऑप्शन में तो आपको एक्स स्क्वायर मिलेगा राइट हैंड साइड में, और लेफ्ट हैंड साइड में क्या मिलेगा, टू एक्स, तो हमारा एक्स स्क्वायर बच जाएगा, कैंसिल नहीं होगा। अगर जब ऐसी सिचुएशन आ जाए x square equal to x square, ये तो कैंसिल हो जाएगा, तो quadratic इक्वेशन खत्म हो जाएगी भाई। तो हम ये चीज़ चेक कर रहे हैं, ये नहीं आना चाहिए, ये वाला नहीं आना चाहिए, भाई two x square equal to two x square, ये नहीं आना चाहिए। तो पहले वाले में नहीं आया था, इसमें भी नहीं आया, इसमें भी नहीं आया, अब रह गया कौन सा, डी। डी में चेक करते हैं भाई, डी ऑप्शन में x की x से मल्टीप्लाई क्या आई, x square left hand side में, और यहाँ पर x की x के साथ मल्टीप्लाई, देखिए यहाँ पर गड़बड़ हो गई है, यहाँ पर राइट हैंड साइड में एक्स स्क्वायर आ गया, और जब आप इसको पूरा सोल्व करोगे तो एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। यानी जब हाईएस्ट डिग्री टू कैंसिल हो गई तो वो quadratic इक्वेशन भी खत्म हो गई, तो वो कुछ और बनेगा, लीनियर इक्वेशन बनेगा भाई। टू डिग्री से नीचे फिर डिग्री वन आ जाती है तो वो क्या बनेगी, लीनियर इक्वेशन बनेगी। हमें तो quadratic इक्वेशन देखनी है, कौन सी quadratic इक्वेशन नहीं है, डी ऑप्शन, ये quadratic इक्वेशन नहीं है, तो हमारा आंसर क्या है, डी। ठीक है बच्चों, पता लग गया ना कैसे चेक करना आपने फटाफट। आपने सिर्फ x की x से मल्टीप्लाई करनी है और उससे मतलब नहीं है, टाइम ज़्यादा नहीं लगाना है। मेरे बात मेरी बात ये आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। नेक्स्ट लेंगे, find the roots of the quadratic equation six x square minus x minus two equal to zero. ये इक्वेशन दे रखी है भाई, हमें रूट्स निकालने हैं, यानी एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो फैक्टर मेथड से देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सिक्स और इस टू की मल्टीप्लाई करेंगे। तो सिक्स और टू की मल्टीप्लाई यहाँ पर क्या है, क्या भाई, माइनस का ट्वेल्व है। अब माइनस ट्वेल्व के ऐसे फैक्टर बनाएंगे कि उनका टोटल कितना बने, माइनस वन, एक्स के इंटू में कुछ भी नहीं तो माइनस वन बना जाएगा, तो माइनस फोर और प्लस थ्री, आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे तो प्रोडक्ट भी माइनस ट्वेल्व आएगा और इनका टोटल भी कितना आएगा, माइनस वन आएगा। इस तरह से फैक्टर बनाते हैं और इसको शॉर्ट करना है। अब ये हमारा इस इसमें हम क्या कर रहे हैं, ऑप्शंस हैं ना ये ए बी सी डी, हमें टिक करना है जो भी है, तो हम इसको शॉर्ट करेंगे ना, कैसे, जो फैक्टर बने हैं वो लिख लो यहाँ पर माइनस फोर और थ्री, ठीक है। उसके नीचे जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है सिक्स, ठीक है। अब हमारा जो फाइनल आंसर होगा, फाइनल आंसर जो होगा वो क्या होगा, जो भी साइन है यहाँ पर, जैसे माइनस है, इसका अपोजिट लेना है, प्लस फोर बाई सिक्स कितना आ गया भाई ये टू बाई थ्री। यहाँ पर क्या भाई प्लस थ्री बाई सिक्स में क्या है, तो आपने अपोजिट लेना है, माइनस थ्री बाई सिक्स यानी कितना आ गया minus one by two. Check करो कौन सा ऑप्शन है, कौन सा ऑप्शन ऑप्शन है भाई, फर्स्ट ऑप्शन है ये। देखिए हमने यहाँ पर टाइम बचाया, यहाँ पूरा डिटेल में नहीं किया, ठीक है। फिर बता रहा हूँ कि जैसे ये है a x square plus b x plus c equal to zero, ठीक है। तो ये मैं शॉर्ट मेथड बता रहा हूँ आपको, अगर आपको लिखना पड़ जाए तो इस मेथड को मत लिखना प्लीज, नहीं तो नंबर कटेंगे भाई आपके। हाँ, ये इस टाइप के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है और टाइम बचाना है तो आपने क्या करना है कि मान लो दो फैक्टर बन रहे हैं, एक m बन रहा है, मान लो ये प्लस का बन रहा है और ये माइनस का n बन रहा है, तो इसके नीचे क्या आएगा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना अभी a, इसके नीचे क्या आएगा a। हमारा आंसर यहाँ नहीं आया है, ये आंसर नहीं आया, आंसर कहाँ आएगा, फाइनल आंसर कहाँ आएगा। आपने अगर आपका यहाँ पर प्लस m by ए आ रहा है तो आपने माइनस एम बाई ए लेना है, अपोजिट साइन लेना है, और यहाँ पर माइनस आ रहा है तो प्लस लेना है, तो ये रूट्स निकलेंगे, ठीक है, ये नोट कर लेना आप। तो ऐसे ही किया मैंने, छह और दो की मल्टीप्लाई बारह, बारह के फैक्टर क्या बने माइनस फोर और एक प्लस का थ्री, और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है सिक्स, तो बाई सिक्स करेंगे, बाई सिक्स करेंगे तो हमारा फाइनल आंसर क्या होगा, जो रूट्स होंगे वो क्या होंगे, अपोजिट साइन लेना है। फिर बता रहा हूं, फिर रिपीट कर रहा हूं, कहीं गलती ना कर बैठो। तो माइनस फोर की बजाय आपने प्लस फोर बाई सिक्स, ठीक है, और प्लस थ्री बाई सिक्स की बजाय माइनस थ्री बाई सिक्स, तो हम कैंसिल करेंगे टू बाई थ्री और यहाँ पर वन बाई टू, और ये हमारा ए ऑप्शन आ गया। समझ में आई बात?
और हम इसको आंसर चॉइस से कर सकते हैं, लेकिन इसके ऑप्शन ना फ्रैक्शन में है तो इसमें टाइम लग जाएगा, इससे अच्छा अब यही मेथड था। अगर इसके ऑप्शन फ्रैक्शन में नहीं होते, बटे में ना होते, तो मैं इसको आंसर चॉइस से कराता। देखते हैं आगे क्वेश्चन आ गया तो करवाएंगे। नेक्स्ट लेते हैं, ये भी क्या आ गया, फ्रैक्शन में आ गया, तो इसको मैं आंसर चॉइस से कराता हूँ तो दिक्कत आ सकती है। लेकिन इसके जो जो फ्रैक्शन है जो वन बाई टेन, ये थोड़ी ईजी है क्योंकि इसका स्क्वायर करना आसान है। जैसे मैं फर्स्ट ऑप्शन लेता हूँ, इसको मैं आंसर चॉइस से करा रहा हूँ। पहले जैसे ये ऑप्शन ट्राई कर रहे हैं, ये x की वैल्यू है, तो मैं सबसे पहले वन बाई टेन ट्राई करता हूँ, यहाँ x की जगह रख, रखता हूँ। अगर ये सेटिस्फाई हो गया तो हम देखते हैं आगे भाई। तो वन बाई टेन का स्क्वायर कितना होगा भाई, हंड्रेड। x की जगह क्या रख रहे हैं हम, वन बाई टेन। चेक कर लो कितना बनाइए, ये बन गया वन माइनस जीरो से जीरो कैंसिल टू, ये तो क्या बन गया जीरो, वेरीफाई हो रहा है, ठीक है। वन बाई टेन यहाँ पर भी है भाई, या तो ए ऑप्शन है या सी ऑप्शन है। फटाफट माइनस वन बाई टेन भी चेक कर लेते हैं, माइनस वन बाई टेन भी चेक कर लेते हैं फटाफट। हंड्रेड और माइनस वन बाई टेन का स्क्वायर क्या होगा, वन बाई हंड्रेड ही होगा, क्योंकि नेगेटिव को पॉजिटिव बना देता है स्क्वायर। यहाँ पर minus one by ten plus one equal to zero, hundred से हंड्रेड कैंसिल, वन बचा। यहाँ देखिए जीरो से जीरो, अच्छा माइनस माइनस यहाँ पर प्लस हो गया वन, कितना बना भाई ये, ये बन जाएगा प्लस का वन, प्लस का टू, यही बनेगा मेरे ख्याल से, ठीक है। और यहाँ पर प्लस का वन, तो यहाँ पर क्या हो रहा है देखिए, यहाँ पर ये जीरो के इक्वल नहीं आ रहा है, वेरीफाई नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन नहीं है। समझ में आई बात। यहाँ पर फिर कौन सा ऑप्शन है, सी है, सी के दो रूट आ रहे हैं, ठीक है। ऐसे आंसर चॉइस से कर सकते हैं। फ्रैक्शन इजी हो और फ्रैक्शन ना हो, कुछ और सिंपल हो, फिर तो फटाफट करेंगे। और इसको मेथड से भी आप कर सकते हो। देखिए कैसे, हंड्रेड और वन की मल्टीप्लाई हंड्रेड, ऐसे फैक्टर बनाते पहले ही इसकी मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड, हंड्रेड के ऐसे फैक्टर बनाओ जिसका टोटल माइनस ट्वेंटी आ जाए, तो क्या होगा, माइनस का टेन माइनस का ten, minus ten plus minus ten करोगे तो क्या बनेगा, माइनस का ट्वेंटी बनेगा, और टेन और टेन की मल्टीप्लाई क्या बनेगी, हंड्रेड। और मैंने शॉर्ट मेथड क्या बताया है कि अब इसके नीचे डिवाइड करो किसको, जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, तो हंड्रेड है, यहाँ पर भी हंड्रेड है। तो हमारा फाइनल आंसर क्या होगा, फाइनल आंसर क्या होगा भाई, साइन को चेंज करेंगे, माइनस टेन बाई हंड्रेड है तो क्या करेंगे, टेन बाई हंड्रेड, ये भी टेन बाई हंड्रेड, माइनस है तो क्या आएगा प्लस, तो ये क्या आ गया वन बाई टेन, और ये भी क्या आ गया वन बाई टेन, यानी हमारा ऑप्शन क्या आ गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, find the roots of the quadratic equation.
इसके रूट्स निकालने हैं भाई। तो अगर आप आंसर से आंसर की हेल्प से करते हो तो यहाँ देखिए थोड़ा फ्रैक्शन भी है, टाइम लग सकता है, तो हम क्या करें, फैक्टर मेथड से यूज इसको करें भाई। तो देखिए रूट टू और फाइव रूट टू की मल्टीप्लाई क्या बनेगी, रूट टू रूट टू की मल्टीप्लाई दो बनी, दो को पाँच से मल्टीप्लाई किया दस बना। अब दस के ऐसे फैक्टर बनाओ जिसके सात एक्स सात बन जाए टोटल, तो दस के फैक्टर क्या बनेंगे, पाँच और दो, पाँच और दो की मल्टीप्लाई दस और पाँच और दो का टोटल सेवन बन रहा भाई। ये प्लस में है, ये भी प्लस में है, इसके नीचे क्या आएगा, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट आएगा। शॉर्ट मेथड बता रहा हूँ भाई। हाँ ये ये जो मेथड मैं शॉर्ट बता रहा हूँ, ये आपने अगर आपका आपको लिखने वाला क्वेश्चन है, आपको लिखना है, उसमें ये मेथड यूज ना करना, आपको एक भी नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। ये आप मेथड कहाँ यूज करोगे, जो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं वहाँ पर यूज करना आपने। तो ये आ गया अपॉन रूट, ये आ गया अपॉन अपॉन रूट। तो फाइनल आंसर हमारा क्या होगा, ये मैं देखिए बार बार लिख रहा हूँ ताकि आपको ये गलती ना कर बैठे। प्लस है तो है ना, यहाँ पर माइनस आएगा, और यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर भी क्या आएगा, माइनस। तो माइनस का फाइव बाई रूट यहाँ पर भी है, बस एक ही ऑप्शन में, फिर तो ये आ गया। अब minus root two, minus root two कैसे बनेगा, ये रेशनलाइज करोगे, रेशनलाइज कैसे करते हैं, रूट टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड, ठीक है। तो अब देखिए ऊपर तो टू रूट टू बन गया और रूट टू और रूट टू की मल्टीप्लाई क्या बनेगी, टू, टू से टू कैंसिल, क्या बच गया, माइनस का रूट टू। तो ये हमारा फाइनल आंसर है भाई A. Next question, find the roots of the quadratic equation. तो ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म है, a x square plus b x plus c quadratic की, और इसके हमने रूट्स निकाले थे भाई, अभी निकाला था एक्स कौन सा बना था, कौन कौन से रूट्स बने थे, बीच में प्लस माइनस आया था और लास्ट में मैंने उसको अलग अलग भी कर दिया था, बीच में एक प्लस आएगा दूसरा क्या आएगा माइनस। तो चेक करो कौन सा बनेगा, मेथड भी बताया मैंने कैसे इसके रूट्स निकालते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म के। तो ये यहाँ ये ठीक है ये वाला, लेकिन यहाँ पर माइनस आना चाहिए तो ये ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर ये ठीक है लेकिन यहाँ पर यहाँ पर माइनस आना चाहिए और यहाँ पर माइनस आना चाहिए, दो अलग अलग बनेंगे, ये भी नहीं है। और ये ठीक है भाई, माइनस है प्लस है, ये माइनस माइनस, ये ठीक है, सी ऑप्शन हमारा राइट है। तो किसी के फैक्टर ना बने तो हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे, जैसे यहाँ पर कर रहे करेंगे हम इस क्वेश्चन में, हम ये अभी लास्ट वाला जो फॉर्मूला था ये यूज करेंगे भाई।
Find the roots of x minus one by x equal to three. अच्छा, x is not equal to zero का मतलब यहाँ नीचे जीरो आ गया तो ये not define हो जाएगा, इसलिए इसने पहले ही बता दिया कि x की वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, अभी इसको क्या करते हैं, इसका आ, मैं मल्टीप्लाई करता हूँ दोनों साइड x से, तो ये x square minus x by x और three x, x x cancel हो जाएगा, तो ये आ गया एक्स स्क्वायर और थ्री एक्स को इस साइड लेके आते हैं लेफ्ट साइड में, तो माइनस थ्री एक्स। अच्छा, ये एक्स एक्स कैंसिल हुआ था तो यहाँ पर क्या बचा, माइनस का वन इक्वल टू जीरो। अब मैं ये फॉर्मूला लगा देता हूँ रूट्स निकालने के लिए, minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. क्यों लगा दूंगा, तो देखो कैसे आंसर आ रहे हैं इसके ऑप्शन में, देखो कैसे किस टाइप के आंसर आए हुए हैं। इसका मतलब इसका फैक्टर नहीं बनेगा, और जिस quadratic equation का फैक्टर ना बने तो आपने ये मेथड यूज करना है, ये फॉर्मूला यूज करना है। तो यहाँ पर जो a है वो क्या बनेगा, a यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कुछ भी नहीं है तो वन माना जाएगा। b क्या होगा भाई, आप इससे कंपेयर कर लो ना, स्टैंडर्ड फॉर्म जो होती है, जैसे ये है a x square plus b x plus c equal to zero, इससे कंपेयर करो तो a की वैल्यू यहाँ पर वन आई, बी बी क्या आएगा माइनस का थ्री, सी क्या आएगा माइनस का वन, तो ये पुट कर देंगे इसके अंदर भाई, तो minus minus b minus three है तो माइनस रखेंगे तो प्लस का बन जाएगा ये, और बी स्क्वायर यानी थ्री का square nine, four a c, अब four a c, four a a क्या है यहाँ पर वन, सी क्या है यहाँ पर minus one upon two a, तो ये बन गया भाई three plus minus nine minus ये प्लस प्लस का फोर बन जाएगा ये, यानी रूट थर्टीन आ जाएगा ये अपॉन टू ए। क्या है यहाँ पर, ए ए ए की वैल्यू वन है भाई, यहाँ पर वन आएगा। ठीक है, तो तो ये आ गया three plus minus root three upon two, यानी एक बीच में प्लस है दूसरा माइनस है। अभी देख लो कौन सा ऑप्शन बनेगा, इसको मैं अलग अलग कर रहा हूँ यहाँ पर, three plus root thirteen upon two, एक तो यह आया है, दूसरा क्या है three minus root thirteen upon two, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा बी, ये फाइनल आंसर होगा भाई। समझ में आई बात। नेक्स्ट है भाई find the roots of the quadratic equation. अब देखिए इसके ऑप्शन थोड़े इजी लग रहे हैं हमें, तो हम इसको मेथड की बजाय ऑप्शन से करेंगे इस क्वेश्चन को। यहाँ पर देखिए इसने कहा कि x की वैल्यू माइनस फोर और सेवन नहीं होनी चाहिए और फर्स्ट ऑप्शन में डाल रखी है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता भाई।
x की वैल्यू माइनस चार हो ही नहीं सकती, क्यों? क्योंकि जब आप यहाँ पर माइनस चार रखोगे तो नीचे जीरो बन जाएगा और नीचे जीरो का मतलब not define. ऐसे आप x की वैल्यू सेवन रखोगे यहाँ पर तो सेवन माइनस सेवन क्या होता है, जीरो, तो ये क्या हो जाएगा, not define. तो फर्स्ट ऑप्शन तो किसी हालत में नहीं है। सेकंड ट्राई करते हैं, x की वैल्यू वन रखते हैं पहले, x की वैल्यू वन लेंगे तो ये आएगा one by one plus four कितना होता है फाइव, और वन माइनस सेवन यानी माइनस सिक्स। देखते वेरीफाई होता नहीं होता लेफ्ट और राइट राइट हैंड साइड। तो वन बाई फाइव और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, ठीक है ये तो हो गया भाई, क्योंकि एल सी एम थर्टी आ गया, सिक्स प्लस फाइव यानी इलेवन बाई थर्टी, ठीक है ये तो वेरीफाई हो रहा है। और और वन कहीं है नहीं तो इसके चांसेस हैं भाई टू, फटाफट चेक कर लो, ठीक है। चेक क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर नन ऑफ these भी ऑप्शन डाल रखा है, नन ऑफ these है तो ये भी हो सकता है कि जानबूझ के और कोई वैल्यू डाल दी डाल दी और वो वेरीफाई ना करे। तो टू को फटाफट चेक करते हैं, x equal to to, तो वन बाई क्या बनेगा टू प्लस फोर सिक्स, यहाँ पर क्या बनेगा माइनस का फाइव, ये तो वही बन गया one by six plus one by five, L C M thirty, five plus six eleven by thirty, verify हो रहा है, हो रहा ना, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा बी। टाइम बचा लिया बाई आंसर से, क्योंकि आंसर इसके इजी थे, नहीं तो फिर एल सी एम लेकर वही quadratic equation बनेगी और फैक्टर बनाएंगे, तो आप इसको उस मेथड से ट्राई कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, find the discriminant of the quadratic equation, ठीक है। अभी discriminant क्या है भाई, इसको बोलेंगे, जैसे हम x की वैल्यू निकालते हैं तो minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ठीक है। तो ये जो अंदर है ना रूट के अंदर जो ये पार्ट है रूट के अंदर, इसको हम discriminant बोलते हैं। वो क्या होता है b square minus four a c. तो ये भी बड़े काम की चीज़ है भाई, ये हमें नेचर ऑफ रूट्स बताता है कि रूट्स का नेचर कैसा रहेगा, roots equal होंगे या अनइक्वल होंगे, रैशनल होंगे या इरेशनल होंगे, ये सब बताता है ये। फिलहाल हमें यहाँ पर ये फाइंड आउट करना है, find the discriminant of the quadratic equation, यानी हमें x की वैल्यू नहीं निकालनी, गलती से x की वैल्यू मत निकाल देना। अगर आप x की वैल्यू निकालोगे यहाँ से तो आपका आंसर ये आएगा और गलत हो जाएगा। हमें क्या निकालना है, discriminant, वो क्या होता है b square minus four a c, ठीक है। तो यहाँ पर a क्या है, a क्या है, a है टू, B क्या है भाई माइनस फोर, सी क्या है थ्री, पुट कर दो यहाँ पर, तो यहाँ पर माइनस फोर का स्क्वायर, फोर इंटू ए यानी टू, सी यानी थ्री, यानी सोलह माइनस कितना आ गया भाई ये ट्वेंटी फोर, यानी माइनस का एट, तो माइनस का एट कहाँ कहाँ पर अभी बी ऑप्शन, बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर है। ठीक है, इसको याद रखना भाई, discriminant को b square minus four a c होता है। अब यहाँ पर ये बातें आ गई है कि b square minus four a c greater than zero आ जाए, इक्वल टू जीरो आ जाए, तो ये क्या होगा, तो ये नोट कर लो। B square minus four a c greater than zero आ जाए, ठीक है, तो और साथ में ये भी आ जाए कि वो परफेक्ट स्क्वायर है। ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर का मतलब जैसे मान लो इक्यासी आ गया, हमने इसको सोल्व किया b square minus four a c को इक्यासी आ गया, इक्यासी तो परफेक्ट स्क्वायर होता है, नाइन का स्क्वायर होता है। तो जो रूट्स होंगे, रूट्स का जो नेचर होगा, ठीक है, यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं nature of roots, nature of roots, ठीक है, तो वो क्या होगा, रूट्स क्या होंगे, रूट्स are यहाँ पर रियल होंगे, रियल नंबर जो होते हैं, अनइक्वल होंगे और रैशनल होंगे। ठीक है, रैशनल पी बाई क्यू की फॉर्म में होता है, बटे में होता है, टू बाई थ्री रैशनल होता है, रैशनल होंगे। ठीक है, पहली बात समझ में आ गई। दूसरी बात, b square minus four a c equal to zero आ जाए तो तो रूट्स क्या होंगे, roots are real, real number होंगे, इक्वल भी होंगे, यानी जो x की वैल्यू आएंगी, जो रूट्स आएंगे जीरो हो जाएंगे, वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। मान लो x की वैल्यू चार आई तो दूसरी वैल्यू भी चार ही होगी, इक्वल का मतलब ये है। ठीक है, और तीसरा है, अगर b square minus four a c greater than zero और not a perfect square, not a perfect स्क्वायर हो, ठीक है भाई। एट्टी वन नहीं आया, मान लो थर्टी सेवन आ गया, परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता। और ग्रेटर देन जीरो का मतलब पॉजिटिव आ गया, ठीक है। तो जैसे ये परफेक्ट स्क्वायर वाला था, बिल्कुल इसका अपोजिट है। ये क्या होगा, यहाँ पर रूट्स are क्या होंगे, रियल होंगे, अनइक्वल होंगे, यानी इक्वल तो सिर्फ कब होंगे, जब इक्वल टू जीरो आ जाए यहाँ पर। और अब की बार रैशनल नहीं होगा, क्या होगा, इरेशनल, इरेशनल, ठीक है। इरेशनल क्या होता है, root two, root three, root five, ये इरेशनल नंबर होते हैं। तीन हो गए, एक फोर्थ और यहाँ पर नोट कर लेते हैं। अगर b square minus four a c less than zero आ गया, लेस देन जीरो का मतलब जीरो से छोटा यानी नेगेटिव भाई, तो क्या होगा, रूट्स क्या होंगे, क्या होंगे, no real, वो रियल नंबर नहीं होंगे। तो रियल नंबर नहीं होंगे तो क्या होंगे, इमेजिनरी होंगे भाई, ठीक है ना। अगर वो रियल नहीं है, रियल नंबर नहीं है तो क्या होगा, वो इमेजिनरी होगा। इसका मतलब क्या है कि जैसे ये minus b plus minus b square minus four a c upon two a, तो मैंने कहा कि ये वाला पार्ट जो है लेस देन जीरो आ गया, इसका मतलब ये जो अंदर रूट के अंदर जो पार्ट है वो लेस देन जीरो आ गया, लेस देन जीरो का मतलब नेगेटिव आ गया, यानी रूट के अंदर कोई माइनस आ जाए, रूट के अंदर जो माइनस आ जाए तो वो रियल नहीं होता, वो क्या होता है, इमेजरी होता है। तो ये इसको नोट कर लेना, इसको समझना। अब यहाँ पर हम फटाफट करेंगे कि b square minus four a c greater than zero है तो जो रूट्स होंगे वो क्या होंगे भाई, इक्वल तो होंगे नहीं, क्या होंगे, अलग अलग होंगे, distinct two root two distinct real roots होंगे, ठीक है। इक्वल कब होते हैं, जब इक्वल टू जीरो आ जाए, b square minus four a c equal to zero बन जाए तब इक्वल रूट्स होते हैं, समझ हमारी बात। तो यहाँ पर वो अलग अलग होंगे, यानी हमारा ए ऑप्शन होगा। नेक्स्ट लेते हैं, b square minus four a c equal to zero दे दिया देखो आपके बार, तो मैंने बताया था कि जब ये इक्वल टू जीरो आ जाए तो रूट्स क्या होंगे, इक्वल होंगे, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा, क्या होगा बच्चों, बी, ठीक है। Next question, b square minus four a c less than zero आ गया, तो लेस देन जीरो का मैंने बताया था अभी, वो रियल नहीं होता, वो क्या होता है, इमेजरी होता है। तो यहाँ पर no real रूट्स, तो रियल रूट्स नहीं होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the nature of the roots of the quadratic equation. अब इस quadratic equation के हमें बताना है कि रूट्स कैसे होंगे, बिना सोल्व करे ही बताएंगे भाई, फैक्टर फैक्टर नहीं बनाएंगे, सीधा हम b square minus four a c use करेंगे। देखिए यहाँ पर two x square minus three x plus five equal to zero है, यहाँ पर ए क्या है टू, बी क्या है माइनस थ्री, सी क्या है फाइव।
सी क्या है फाइव। तो हमें b square minus four a c ये यूज करना है। अगर ये इक्वल टू जीरो आ गया तो इक्वल रूट्स हैं, ग्रेटर देन जीरो आ गया तो अलग अलग रूट है भाई, दो अलग अलग है। लेस देन जीरो आ गया तो no real रूट्स होंगे, रियल रूट्स होगा ही नहीं वो अगर लेस देन जीरो आ गया तो। चेक करते हैं भाई, पुट करो यहाँ पर, माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, ए टू है, सी फाइव है, तो नाइन माइनस क्या आ गया भाई, ये कितना बन गया फोर्टी, यानी ये तो कितना बन गया माइनस का थर्टी वन, माइनस का थर्टी वन बन गया, ये तो यही बनेगा। ठीक है, तो ये क्या आ गया, जो b square minus four a c आया है ये क्या आया है less than zero. Less than zero का मतलब नेगेटिव होता है भाई, इसका मतलब जो रूट्स हैं वो रियल नहीं है भाई। हमारा आंसर क्या होगा सी। समझ हमारी बात, मुश्किल नहीं है, सिंपल है ना। अब करेंगे find the nature of the roots of the quadratic equation. Next quadratic equation आगे भी चेक करते हैं फटाफट क्या बनेगा। तो देखिए यहाँ पर a क्या है टू, b क्या है माइनस सिक्स, सी क्या है थ्री, तो b square minus four a c put कर दो यहाँ पर, माइनस सिक्स का स्क्वायर प्लस का thirty six, minus four a two है, सी थ्री है, तो ये कितना आ रहा है चेक करो, कितना बन रहा है भाई twenty four, thirty six minus thirty six minus twenty four, यानी क्या आ गया ट्वेल्व आ गया। ट्वेल्व तो क्या होता है ग्रेटर देन जीरो होता है, यानी b square minus four a c greater than zero आ रहा है, तो रूट्स क्या होंगे, क्या होंगे यहाँ पर इक्वल तो नहीं होंगे, क्या होंगे अलग अलग होंगे। ठीक है, ए ऑप्शन। इसमें चेक करते हैं क्या क्या नेचर रहेगा। यहाँ पर ए क्या बच्चों थ्री, बी क्या है minus four root three, c क्या बनेगा फोर। तो b square minus four a c में पुट करो ये बातें, माइनस फोर रूट थ्री का होल स्क्वायर, सी है फोर, तो देखिए स्क्वायर देखिए माइनस फोर का स्क्वायर सोलह, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, ठीक है, तो ये तो आ गया forty eight minus forty eight equal to zero, यानी b square minus four a c equal to zero आ जाए तो क्या होता है रियल रूट्स होते हैं भाई, और क्या होते हैं इक्वल। समझ हमारी बात। अच्छा रियल कब कब होते हैं ग्रेटर देन जीरो और इक्वल टू जीरो, लेकिन यहाँ पर रियल का जिक्र नहीं है। यहाँ पर तो ये कह रहा है कि दोनों अलग अलग रूट हों, इक्वल हो और रियल रूट ना हो, लेकिन हमारा इक्वल टू जीरो आ गया तो हमारा आंसर क्या होगा बी, क्योंकि दोनों रूट क्या होंगे इक्वल होंगे भाई, जो एक्स की वैल्यू आएंगी वो इक्वल आएंगी। समझ हमारी बात।
नेक्स्ट क्वेश्चन में भी नेचर ऑफ रूट्स चेक करना है। अब देखो अब आ गया ये रियल, अनइक्वल, कॉम्प्लेक्स नंबर। ये कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है अभी हम डिस्कस करेंगे। हमारे पास क्या है, फिफ्टीन एक्स स्क्वायर, और ये एक्स उधर लेकर गया हुआ है तो इसको इधर ले आओ, minus x minus twenty eight equal to zero. तो ए यहाँ पर फिफ्टीन है, बी यहाँ पर माइनस वन है, सी यहाँ पर माइनस का ट्वेंटी एट है। यहाँ पर पुट करो b square minus four a c में, यानी वन का स्क्वायर वन माइनस में फोर ए, ए फिफ्टीन है, सी कितना है माइनस ट्वेंटी एट है, तो आपकी बार माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। इसकी मल्टीप्लाई कर दो भाई, चार और पंद्रह की मल्टीप्लाई, फिफ्टीन फोर जा sixty, sixty into twenty eight, तो लास्ट में एक जीरो तो आएगी आएगी क्योंकि सिक्सटी में जीरो है भाई। अब सिक्स की मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी एट को, सिक्स एट जा फोर्टी एट, सिक्स टू जा ट्वेल्व और सिक्सटीन कितना आ गया सिक्सटीन एट्टी वन। ठीक है भाई, ग्रेटर देन जीरो आया है। और क्या आया है, परफेक्ट स्क्वायर है। क्या है, परफेक्ट स्क्वायर। सोलह सौ इक्यासी इसका स्क्वायर होता है फोर्टी वन का, फोर्टी वन का स्क्वायर कितना होता है वन सिक्स एट वन। तो मैंने बताया था कि जब ग्रेटर देन जीरो आ जाए, परफेक्ट स्क्वायर आ जाए, तो रूट्स क्या होंगे, रियल होंगे, अनइक्वल होंगे, रैशनल होंगे। तीन बातें बताई थी, आप चेक कर लेना। तो यहाँ पर रैशनल इरेशनल का तो जिक्र नहीं है। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है रियल एंड इक्वल, ये तो नहीं है अभी। रियल एंड अनइक्वल ये है ऑप्शन। सी नहीं है, सी क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है, Complex number, complex complex number के दो पार्ट होते हैं, एक तो रियल नंबर पार्ट होता है, दूसरा क्या होता है इमेजरी। ठीक है भाई, कॉम्प्लेक्स ये चीज होती है, इमेजरी। समझ में आई बात। जैसे ये होता है ए प्लस या एक्स ले लो, जैसे यहाँ पर एक्स वाई ओएल्टा, ठीक है, तो ये रियल पार्ट होता है और ये इमेजरी पार्ट होता है, और ये सारा क्या होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर होता है। ठीक है, तो कॉम्प्लेक्स नंबर आगे इलेवन ट्वेल्थ में आता है, टेंथ लेवल पे नहीं आता। तो फिलहाल हमारा ऑप्शन क्या है, बी है, रियल एंड अनइक्वल। अगर यहाँ पर रैशनल होता तो रैशनल भी ऑप्शन में आता, तो हम उस पर भी सोचते भी विचार करते कि कौन सा ऑप्शन बनेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो हमने सिक्सटीन एटी वन निकाला है ये क्या है, ग्रेटर देन जीरो भी आया है और परफेक्ट स्क्वायर भी है। परफेक्ट स्क्वायर किसका है भाई, फोर्टी वन का स्क्वायर कितना होता है, ये होता है।
नेक्स्ट लेंगे, the roots of the equation are, हाँ यहाँ पर आ गया रैशनल और इरेशनल। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे परफेक्ट स्क्वायर बनता है या नहीं बनता। तो हमारे पास two x square minus six x plus three है, तो यहाँ पर ए क्या होगा टू, बी क्या होगा माइनस सिक्स, सी क्या होगा थ्री। तो यहाँ पर पुट कर देते हैं भाई b square minus four a c, discriminant में पुट कर देते हैं, ये discriminant होता है भाई। तो b यानी सिक्स है, सिक्स का स्क्वायर माइनस सिक्स का स्क्वायर प्लस का थर्टी सिक्स, ए टू है, सी थ्री है, तो thirty six minus twenty four, यही आ रहा है, यही बन रहा है, हाँ यही बन रहा है। तो कितना होता है भाई ट्वेल्व ग्रेटर देन जीरो है और not a perfect square, पूर्ण वर्ग नहीं है, परफेक्ट स्क्वायर नहीं है ट्वेल्व, सिक्सटीन होता तो वो होता भाई। तो ऐसी कंडीशन के लिए क्या बताया था, रूट्स क्या होंगे, रियल, अनइक्वल और इरेशनल। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा B, real, unequal, irrational. Perfect square बन जाता तो ए ऑप्शन होता, परफेक्ट स्क्वायर बन जाता तो हमारा ए ऑप्शन होता, क्योंकि परफेक्ट स्क्वायर के लिए क्या है रैशनल। समझ में आई बात। और नेक्स्ट लेते हैं, the equation of two x square plus k x plus three equal to zero has equal roots. देखिए यहाँ पर इसने क्लियरली बोल दिया है कि इसके रूट्स जो निकलेंगे वो इक्वल निकलेंगे भाई। तो बताओ वैल्यू क्या होगी के की, इस तरह से करेंगे भाई। यहाँ पर वही यूज करेंगे हम discriminant b square minus four a c. अच्छा यहाँ पर ए क्या है टू, बी क्या है के, सी क्या है थ्री, तो b square minus four a c. जब जब रूट्स इक्वल हों तो क्या होता है, b square minus four a c क्या होता है इक्वल टू जीरो होता है। तो यहाँ पर अब हम क्या लेंगे इक्वल टू जीरो, पुट कर दो वैल्यू, बी की वैल्यू के है, के का स्क्वायर के स्क्वायर, ए की वैल्यू टू, सी की वैल्यू थ्री, सी की वैल्यू थ्री आएगा यहाँ पर। तो ये बन गया भाई के स्क्वायर माइनस कितना बन गया ये twenty four equal to zero, k square equal to twenty four. अच्छा स्क्वायर हटाएंगे तो प्लस माइनस दोनों आएगा। अब ट्वेंटी फोर का रूट कैसे निकालेंगे, थोड़ा इसको ब्रेक कर लेते हैं, इसमें से एक ऐसा फैक्टर बना लो जिसका स्क्वायर रूट निकल जाए। तो ट्वेंटी फोर का फैक्टर एक ऐसा कौन सा होता है जिसका स्क्वायर रूट निकल जाए, वो होता है फोर। ठीक है, फोर फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, यही बनेगा। फोर का रूट कितना होता है भाई टू, वो बाहर आ जाएगा। फोर का स्क्वायर रूट कितना होता है टू, और ये अंदर रह जाएगा। तो हमारा ऑप्शन क्या आ गया ए। सिंपल है।
अब देखिए यहाँ इस क्वेश्चन में हमें क्या बताना है, यहाँ पर भी इक्वल रूट्स दे दिया तो के की वैल्यू बतानी है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग के वाले जो क्वेश्चन होते हैं के फाइंड आउट करना, चाहे वो लीनियर पेयर वाला टॉपिक हो, वो ये वाले क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पर के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और यहाँ पर रूट्स क्या है, इक्वल है। पहले इसको ठीक कर लेते हैं, के एक्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं, k x square minus two k x plus six equal to zero. अब यहाँ पर ए के है, बी माइनस टू के है, सी क्या है भाई six, b square minus four a c हम क्या लेंगे, इक्वल लेंगे। क्यों लेंगे, क्योंकि उसने इक्वल रूट्स बोला है, तो इक्वल रूट्स के लिए आपने discriminant यानी b square minus four a c को क्या लेना है, इक्वल टू जीरो लेना है। याद रहेगी बात। पुट कर दो बी की वैल्यू, बी की वैल्यू क्या है माइनस टू के, इसका स्क्वायर करेंगे तो फोर के स्क्वायर। अब ए के है, सी सिक्स है, बस ये सोल्व करना भाई। तो यहाँ पर देखिए four k square minus twenty four k equal to क्या आ गया जीरो। फोर के कॉमन निकाल लो, के माइनस सिक्स, दो फैक्टर आ गए भाई, या तो four k equal to zero या फिर k minus six equal to zero, यानी यहाँ से के की वैल्यू जीरो आ गई, यहाँ से के की वैल्यू सिक्स आ गई। अब ऑप्शन में देखो जीरो भी है सिक्स भी है, तो हमारा आंसर कौन सा होगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हमारा ऑप्शन कौन सा होगा, जीरो भी है सिक्स भी है, हमारा ऑप्शन होगा सी। क्यों होगा, जीरो क्यों नहीं होगा? ये देखिए के की वैल्यू जीरो, के की वैल्यू जीरो आप यहाँ quadratic equation में पुट करो करो अगर आप जीरो पुट करते हो तो zero into x square minus two into zero into x plus six, तो यहाँ पर quadratic equation बन रही है, नहीं बन रही भाई। ये तो जीरो बन गया, ये भी जीरो बन गया, क्या बचा six is equal to zero, ठीक है, और six is not equal to zero, ये ट्रू नहीं है भाई। और यहाँ पर देखिए मान लो चलो यहाँ पर कुछ बच भी जाता तो यहाँ पर देखिए जीरो, आप जीरो रख रहे हो, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट जीरो आ रहा है, तो ये कंडीशन थी शुरू में बताया था कि a x square plus b x plus c equal to zero. ये quadratic इक्वेशन तभी होगी जब a is not equal to zero आएगा। और यहाँ पर देखिए जो k आया है वो k zero आया है, और आप एक्स स्क्वायर यहाँ इंटू में जो k है, कोएफिशिएंट जो k है यहाँ जीरो पुट करोगे तो वो इस डिग्री को खो देगा ना, quadratic इक्वेशन खत्म हो जाएगी ना, quadratic इक्वेशन नहीं बनेगी। तो हमारा आंसर जीरो नहीं होगा, क्या होगा, सिक्स होगा। ध्यान में रहेगी बात, उसके लिए सिंपल सी बात है भाई।
यहाँ पर देखिए क्या दिया है, the equation x square plus four x plus k equal to zero has real roots. ठीक है, अब की बार इसने रियल रूट्स बोला है, इक्वल नहीं बोला। तो मैंने एक बात बताई थी कि जब b square minus four a c greater than zero हो तो वो क्या होता है, रियल भाई, रियल होता है और अनइक्वल होता है। B square minus four a c equal to zero तो क्या होता है, रियल होता है और इक्वल होता है। ठीक है, अब रियल तो इसमें भी आया है और इसमें भी आया है, यानी ग्रेटर देन जीरो हो तो भी रियल होता है और इक्वल टू जीरो हो तो भी रियल होता है। तो दोनों को कंबाइन कर लो, b square minus four a c greater than equal to zero, मैंने इनको इकट्ठा कर लिया, समझ हमारी बात, ये ग्रेटर देन और ये इक्वल मैंने ऐसे बना लिया, इसको ग्रेटर देन इक्वल टू बोलते हैं भाई। तो ये क्या है, इसके रूट्स अगर ये दोनों चीजें हो तो रियल भी होंगे, ठीक है, और क्या होंगे भाई, इक्वल। समझ हमारी बात, यहाँ पर इक्वल वाला भी आ गया और रियल वाला भी आ गया और अनइक्वल भी हो सकता है <laughs> ये भी हो सकता है। ठीक है, तो यूज करते हैं इसको, इसको नोट कर लेना आप। तो b square minus four a c greater than किसके लिए है, ये भी रियल के लिए है, ठीक है, और इक्वल वाले में भी क्या आता है, रियल आता भी, तो दोनों ले लिए मैंने। अब b यहाँ पर a क्या है भाई, a है यहाँ पर वन, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कुछ भी नहीं है तो वन माना जाएगा, b four है, c यहाँ पर k है, k की वैल्यू फाइंड आउट करनी है यहाँ पर। तो b का स्क्वायर यानी फोर का square sixteen, four a c यानी फोर के, ठीक है, इस फोर के को उधर ले जाओ, ये प्लस का फोर के बन जाएगा। सोलह को चार से डिवाइड कर दो भाई, ठीक है, ये जैसे साइन है वैसे रहने देना है, ये तभी बदलेगा जब आप इसके दोनों साइड के साइन चेंज करते हो, तब ये ग्रेटर देन से लेस देन बन जाएगा। अभी कुछ नहीं होगा इसका, ठीक है, कट गया। Four greater than equal to k, कौन सा ऑप्शन है भाई, ये है बी। ठीक है, आप इसको थोड़ा रिवर्स करोगे तो ये क्या आएगा, k less than equal to four, तो बी हमारा फाइनल आंसर है। समझ में आई बात। नेक्स्ट है भाई, if one root of the equation is two then k equal to, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर एक रूट बता दिया, एक रूट का मतलब x की वैल्यू बता दी, अब x की वैल्यू बता दी तो x की जगह पुट करेंगे और कुछ ना कुछ यहाँ पर k डाला होता है या कुछ दूसरा कांस्टेंट टर्म या डाली होती है, वो फाइंड आउट करनी होती है। देखिए यहाँ पर वन रूट कितना दे दिया, एक रूट यानी एक जीरोज कितना दिया है, यानी x की वैल्यू क्या दी है, टू पुट कर दो, टू का स्क्वायर Minus k into two plus sixteen equal to zero. तो four minus two k plus sixteen equal to zero. Sixteen और फोर कितना होगा ट्वेंटी, और माइनस टू के उधर जाएगा तो प्लस का टू के, टू से ट्वेंटी को डिवाइड करेंगे कितना आएगा टेन, के की वैल्यू कितनी आ गई टेन। सिंपल था ये, समझ हमारी बात। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, the quadratic equation whose roots are seven and minus three. अब ये दो रूट बता दिए भाई, यानी दोनों एक्स की वैल्यू बता दी, तो बताओ कौन सी quadratic equation बनेगी। तो स्टार्टिंग में बेसिक बात बताई थी भाई, quadratic equation कैसे बनती है, x square minus sum of roots plus product of roots equal to zero. ठीक है, तो यहाँ पर सम ऑफ रूट्स क्या होगा सेवन माइनस थ्री, और प्रोडक्ट रूट्स क्या होगा सेवन माइन इंटू में minus three equal to zero. तो एक्स स्क्वायर माइनस कितना बचेगा, सेवन में से थ्री लेस करेंगे फोर एक्स, और सेवन और माइनस थ्री की मल्टीप्लाई माइनस ट्वेंटी वन। तो कौन सा ऑप्शन है भाई, फर्स्ट ही ऑप्शन है भाई, हमारा फाइनल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the quadratic equation with rational coefficient one of whose roots. देखो ऐसे कोई रूट्स आता है एक तो दूसरा हम बड़े आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे, जैसे ये a x square plus b x plus c equal to zero है, तो जब हम मान लो हमें ये पता है कि, कि एक ये आ गया b square minus four a c upon two a, अगर मुझे ये पता है एक रूट ये है तो दूसरा रूट क्या होगा, दूसरा रूट क्या होगा, माइनस बी प्लस आया ना, प्लस आया तो माइनस होगा और माइनस होता तो प्लस लेते भाई, तो यहाँ पर हम कहेंगे दूसरा ये बनेगा, और इसमें भी ऐसा ही है। ठीक है, अगर एक root two minus root three है तो अदर रूट क्या होगा टू प्लस रूट थ्री। समझ हमारी बात, ठीक है, इसको नोट कर लेना। तो हम कहेंगे कि one root two minus root three है तो अदर क्या होगा टू प्लस रूट थ्री। ठीक है, तो quadratic equation बनाने के लिए हमें सम चाहिए, तो इसको ऐड कर लो भाई। जब ऐड करेंगे तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल, कितना आ गया फोर। प्रोडक्ट निकालो, product two minus root three into two plus root three. क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, a plus b into a minus b. क्या होता है a square minus b square. ऐसे ही ये फोर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा थ्री, यानी ये कितना आ गया वन। तो जब quadratic equation बनानी हो तो x square minus sum sum आएगा यहाँ पर, और इधर क्या आएगा x plus product equal to zero. तो ये जो बातें हमने निकाली है सम प्रोडक्ट, तो ये पुट कर दो भाई, तो ये बन जाएगा इस तरह से। कौन सा आंसर होगा भाई हमारा? लास्ट डी फाइनल आंसर होगा। नेक्स्ट लेते हैं, if the sum of roots of quadratic equation is five and the product is of its roots is also five, then the equation is, ये तो सिंपल है भाई, इसने तो डायरेक्ट सम और प्रोडक्ट करके दे दिया, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। X square minus minus sum into x plus product of roots equal to zero. तो इसने सम दिया है डायरेक्ट, ये माइनस आएगा। क्या सम दिया बच्चों, रूट्स का क्या सम दिया? फाइव पुट कर दो। प्रोडक्ट क्या दिया है? फाइव, ये भी पुट कर दो, बस सिंपल था। कौन सा ऑप्शन होगा हमारा? सी, फाइनल आंसर है सी। ठीक है, बहुत इजी है ना, मजा आ रहा है। Next question, the sum of the roots of the equation. अब हमें इसका रूट्स निकालना है, सम निकालना है। तो मैंने एक बात बताई थी कि जब quadratic equation, जैसे ये स्टैंडर्ड फॉर्म है quadratic equation की, तो हम यहाँ पर सम ऑफ रूट्स कैसे निकालेंगे? Minus b upon a. Product of roots कैसे निकालेंगे? सी अपॉन ए। ठीक है, तो निकालते भाई, हमें तो सम निकालना है, ये निकालना है, ये निकालना, सम निकालना है। ठीक है, तो सम आएगा माइनस बी, बी क्या बी क्या है क्या है यहाँ पर two, minus two by a यहाँ पर क्या है, कुछ भी नहीं है तो वन माना जाएगा, यानी माइनस टू। Very simple. अब करेंगे अगला क्वेश्चन क्या है, the roots of a x square minus b x plus c equal to zero will be reciprocal to each other if, यानी इसके जो रूट्स हैं, जो x की वैल्यू है वो एक दूसरे के रेसिप्रोकल है। मान लो x की वैल्यू एक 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 जो रूट आया है, समझ लो x की वैल्यू जो आई है वो आ गया फोर, तो दूसरा क्या होगा वन बाई फोर, ये तो होता है रेसिप्रोकल। समझ मारी बात। मान लो टू बाई थ्री आ गया तो दूसरा क्या हुआ थ्री बाई टू, पलट दो। तो अब कैसे लें इसको, इस तरह से बना लो। मान लो एक रूट जो है, one root मान लो अल्फा है, ठीक है, तो अदर क्या होगा, इसने क्लियरली बोला है अदर रूट क्या होगा। तो उसने कहा कि ये जो जो रूट हैं ये रेसिप्रोकल है टू ईच अदर। तो अगर मैंने अल्फा लिया तो दूसरा क्या होगा, वन बाई अल्फा। आ रही समझ बात? अगर मैं के मानता के तो वन बाई के लेता भाई, ए मानता तो वन बाई ए लेता, ठीक है। कोई भी रूट मान लो आपको वो उसको रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा क्योंकि उसने बोला है कि ये दूसरे के रेसिप्रोकल है। अब जै, जैसे भी ये रेसिप्रोकल वाला केस हो ना, तो आप हमेशा प्रोडक्ट लो, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, यानी इन दोनों का प्रोडक्ट करेंगे भाई, मल्टीप्लाई करेंगे alpha into one by alpha. और वैसे प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होता है, अभी अभी लास्ट जो क्वेश्चन किया था सम ऑफ रूट्स निकाला था, उसके साथ मैंने प्रोडक्ट ऑफ रूट्स भी बताया था। तो सम ऑफ रूट्स तो क्या था, minus b b upon a, और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या था, c upon a, c upon a. लेकिन यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या डाल रखा है, बीच में माइनस डाल रखा है इसने, ठीक है, थोड़ा चेंज कर रखा है। ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है quadratic इक्वेशन की, जो मैं स्टैंडर्ड इक्वेशन लिख रहा हूँ क्वाड्रेटिक की वो वाली नहीं है ये, यहाँ पर चेंज कर रखा माइनस है। लेकिन प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या आएगा, c upon a, c upon a. Alpha से अल्फा तो कैंसिल हो गया भाई, तो one equal to c by a, a को वन की तरफ मल्टीप्लाई करेंगे, ए इक्वल टू सी। कौन सा ऑप्शन आ रहा है, बी। वेरी इजी, समझ में आई बात। अब ये क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं स्टेटमेंट वाले। तो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन नंबर पे हैं, एरिया, एजेस के क्वेश्चन भी हैं, ठीक है। तो करते हैं इसको। Find two numbers whose sum is twenty seven and product is one hundred eighty two. इस क्वेश्चन को ना आंसर से करते हैं भाई, दो नंबर बताने हैं, दो नंबर का सम कितना है ट्वेंटी सेवन। तो देखिए ट्वेंटी सेवन तो बन रहा है, बारह और पंद्रह का टोटल ट्वेंटी एट, तेरह ट्वेल्व और फिफ्टीन का total twenty seven, twenty eight नहीं ट्वेंटी सेवन, थर्टीन और फोर्टीन का टोटल ट्वेंटी सेवन, इलेवन और सिक्सटीन का टोटल ट्वेंटी सेवन। तो हमारा आंसर है कौन सा, ये सारे टोटल सभी का सम ट्वेंटी सेवन बन रहा है। तो एक चीज़ और दी उसने कि उनका प्रोडक्ट वन एटी टू बन जाए तो वो आपका आंसर होगा। तो देखिए मैं यहाँ पर प्रोडक्ट कर रहा हूँ, मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। अब मैं टू की फाइव से मल्टीप्लाई करूँगा, लास्ट में जीरो आएगा ही आएगा, लास्ट में लास्ट डिजिट जीरो आएगा ही आएगा। तो ये तो ऑप्शन हमें है ही नहीं, ये तो ऑप्शन होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि लास्ट में यहाँ पर टू है।
ठीक है। और मैं थ्री और फोर की मल्टीप्लाई करता हूँ तो थ्री फोर ट्वेल्व होता है, लास्ट में टू आएगा तो मैं मैच कर रहा है। वन और सिक्स की मल्टीप्लाई करता हूँ तो लास्ट में क्या आएगा, सिक्स होगा, ये ऑप्शन नहीं होगा, हमारा बी ऑप्शन हो सकता है। अब ये फटाफट मल्टीप्लाई कर लो, थर्टीन और फोर्टीन की मल्टीप्लाई, ठीक है, थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू और ये आ गया भाई, ठीक है। हमारा आंसर क्या है, बी। तो इस तरह से आप इसको आंसर चॉइस से जल्दी जल्दी चेक कर सकते हो, ठीक है। मैंने आपको बताया कि कैसे चेक करना है, ठीक है। जैसे फर्स्ट ऑप्शन हम ट्राई कर रहे हैं तो हम टू और फाइव की मल्टीप्लाई लास्ट में क्या बनाएगी, फाइव टू ज़ा टेन होता है, लास्ट में जीरो बनेगा ही बनेगा, लेकिन यहाँ लास्ट में जीरो नहीं है, यहाँ पर तो टू है, तो ये पूरी मल्टीप्लाई चेक नहीं करेंगे। हाँ इसकी चेक करेंगे क्योंकि थ्री और फोर की मल्टीप्लाई ट्वेल्व यानी टू आता है लास्ट में, और यहाँ पर भी टू आया, तो इसको फटाफट मल्टीप्लाई करेंगे कि थर्टीन और फोर्टीन की मल्टीप्लाई क्या होगी, थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन प्लस फाइव कितना हो जाएगा, एट वन एटीन, तो वन हंड्रेड एटी टू आ जाएगा। आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। और दूसरे मेथड से करना चाहते हो फिर वो नंबर हमें मानने पड़ेंगे भाई। अगर एक नंबर एक नंबर x है तो दूसरा क्या होगा, दोनों का टोटल कितना है ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स। अब इन दोनों की प्रोडक्ट यानी दोनों की मल्टीप्लाई कर दो, वो किसके इक्वल दे रखी है, वन हंड्रेड एटी टू की। अब ये quadratic इक्वेशन बनेगी, मल्टीप्लाई करोगे आप, इसको इधर ले आओ, ठीक है। अब इसके फैक्टर बनाने हैं, पहले इसका माइनस कॉमन ले लो दोनों तरफ, तो ये बन जाएगा x square minus twenty seven x plus one eighty two equal to zero, ठीक है भाई। अब इसके फैक्टर बनाएंगे हम, इसके फैक्टर क्या बनेंगे, ये बनेंगे मेरे ख्याल से माइनस का थर्टीन माइनस का फोर्टीन, ठीक है। तो मैंने कहा था कि ऐसे फैक्टर अगर आप बनाते हो तो इसका आंसर क्या होगा, अपोजिट साइन होगा, माइनस है तो क्या आएगा प्लस, और इधर भी माइनस है तो क्या आएगा प्लस, तो हम आंसर क्या है बी। ठीक है बच्चों, समझ में आई बात। अब नेक्स्ट करते हैं question, the product of the two consecutive positive integer is three hundred six, find the integer. भाई दो नंबर हैं लगातार, उनका जो मल्टीप्लाई है वो थ्री हंड्रेड सिक्स है, तो हमें वो नंबर बताने हैं वो कौन कौन से हैं। तो देखिए मैं दोनों मेथड से बताऊंगा आपको, एक्स से भी और आंसर चॉइस से भी बताऊंगा। तो यहाँ पर इंटीजर, इंटीजर क्या होते हैं, three four two zero one, यानी नेगेटिव भी होते हैं पॉजिटिव भी हो सकते हैं भाई, यही हो सकते हैं। अब यहाँ पर मान लो एक नंबर है x, तो अगला नंबर क्या होगा, लगातार बोला है, वो क्या होगा, x plus one. ठीक है, मान लो एक नंबर सेवनटीन है तो उससे अगला क्या होगा, एक प्लस कर दो, कितना होगा, एटीन। तो वही है, जैसे मैंने एक नंबर x ले लिया तो दूसरा क्या होगा, नेक्स्ट नंबर क्या होगा, x plus one. क्यों? क्योंकि उसने कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर बोला है। तो यहाँ पर इनकी मल्टीप्लाई बताई गई है कितनी, इनका प्रोडक्ट कितना बताया गया है, थ्री हंड्रेड सिक्स। तो ये मल्टीप्लाई करते हैं भाई x से, x को x से करेंगे एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, और ये थ्री हंड्रेड सिक्स को इस साइड लेकर आ जाओ आप। अब इसके हम फैक्टर बनाएंगे, इसके फैक्टर देखते हैं क्या बनते हैं भाई। आप थ्री हंड्रेड सिक्स के इस तरह से फैक्टर बनाओ, जैसे टू से जा रहा है फिफ्टीन पर और फिर थ्री पर। ठीक है, अब ये थ्री से जाएगा कितने पे, फिफ्टी वन पर, फिर थ्री से जाएगा सेवनटीन पर। तो क्या बनेंगे भाई, मेरे ख्याल से टू थ्री जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन इंटू सेवनटीन, क्योंकि यहाँ पर x है, हमें मल्टीप्लाई तो थ्री हंड्रेड सिक्स चाहिए और यहाँ पर टोटल कितना चाहिए, एक, यानी x चाहिए भी। तो वो कैसे बनेगा, अगर मैं प्लस का अट्ठारह ले लूँ और माइनस का सेवनटीन, आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री हंड्रेड सिक्स मिल, मिलेगा ही मिलेगा, और साथ में एटीन में से सेवनटीन लेस करोगे तो यहाँ पर क्या मिलेगा, x के कोएफिशिएंट क्या मिलेगा, प्लस का वन। तो मैंने एक चीज़ बताई थी कि ये शॉर्ट मेथड बताया था, इस तरह से भी हमें सारे स्टेप लिखने की जरूरत नहीं है। अगर ऐसे हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं तो क्या करेंगे, हमारा फाइनल आंसर क्या होगा, यहाँ पर फाइनल आंसर होगा प्लस वाला जो एटीन है वो क्या बन जाएगा, माइनस एटीन। अच्छा, साथ में चेक करेंगे कि एक्स स्क्वायर का जो एक्स स्क्वायर है उसका कोएफिशिएंट कोई है, अगर होता तो उसके अपॉन मिलेंगे एटीन के, और ऐसे सेवनटीन के अपॉन अपॉन मिलेंगे। ठीक है, दूसरा क्या आएगा भाई, माइनस सेवनटीन है तो क्या आएगा, प्लस सेवनटीन। ठीक है, तो इसने क्लियरली बोला कि पॉजिटिव इंटीजर होने चाहिए, तो यहाँ पर हम पॉजिटिव इंटीजर कौन सा है, सेवनटीन लेंगे, ये नहीं लेंगे एटीन, माइनस का एटीन। ठीक है, तो हमारा अगर एक सेवनटीन आ गया तो इससे अगला नंबर हमने x क्या लिया था शुरू में, क्या अज्यूम किया था x, तो वो कितना आया है सेवनटीन, तो उससे अगला नंबर क्या होगा, x plus one कर दो, यानी सेवनटीन प्लस वन कितना आ गया, एटीन। तो सेवनटीन और एटीन हमारा आंसर होगा, यानी डी हमारा फाइनल आंसर होगा भाई। सिंपल है।
कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे ख्याल से। अब मैं इसको आंसर चॉइस से बताता हूँ। ये देखिए आंसर चॉइस से कैसे करेंगे कि उनका प्रोडक्ट थ्री हंड्रेड सिक्स हो। तो जैसे फर्स्ट ऑप्शन लेते हैं ये वाला, अगर एक पॉजिटिव इंटीजर नाइन है तो इससे अगला दस होना चाहिए ना, इससे अगला दस होना चाहिए। यहाँ तो थर्टी फोर आया हुआ है तो, तो ये तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता, ये तो पहले कैंसिल हो गया। अब बी ऑप्शन ट्राई करते हैं, अगर ट्वेल्व है तो उससे अगला नंबर क्या है थर्टीन। अब इसकी मल्टीप्लाई करते हैं कि ये थ्री हंड्रेड सिक्स बनेगी नहीं बनेगी। तो ट्वेल्व की टेबल अगर आपको अच्छी तरह याद है तो मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ ट्वेल्व और थर्टीन की। ट्वेल्व थ्री जा thirty six, three carry, twelve one जा ट्वेल्व प्लस थ्री फिफ्टीन, ये तो not equal to three hundred six आया है, तो ये बी हमारा ऑप्शन नहीं है। सिक्सटी सिक्सटीन और सेवनटीन वाला यानी सी ऑप्शन चेक करते हैं। अगर पॉजिटिव इंटीजर सिक्सटीन है तो इससे अगला सेवनटीन सही बन रहा है। अब इसकी मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई देखिए पूरी करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर सिक्स और सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे तो लास्ट डिजिट टू आएगा, लेकिन यहाँ पर लास्ट डिजिट देखिए सिक्स है, ठीक है, तो ये भी मैच नहीं कर रहा है, तो सी ऑप्शन नहीं है, तो हम सीधा टिक कर देंगे डी ऑप्शन पे। तो ऐसे आप आंसर चॉइस से कर सकते हो। देखिए डी आंसर वेरीफाई होगा, चेक कर लेते हैं। सबसे पहले सेवनटीन नंबर है तो इससे अगला नेक्स्ट नंबर क्या होगा, इंटीजर पॉजिटिव एटीन होगा, बिल्कुल ठीक है। अब सेवनटीन और एटीन की मल्टीप्लाई क्या आनी चाहिए, थ्री हंड्रेड सिक्स आनी चाहिए। तो देखो आप सेवनटीन और एटीन की मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा ये, एटीन सेवन जा one hundred twenty six, twelve carry, eighteen one जा एटीन प्लस ट्वेल्व थर्टी, तो ये मैच कर रहा है भाई, ठीक है। तो इस तरह से हम आंसर चॉइस से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं बिना एक्स मेथड के, टाइम बचा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्या भाई, the difference of the square of two number is one hundred eighty, the difference of square of two number is one hundred eighty, the square of the smaller number is eight times the larger number, find the two numbers. ये दो नंबर हैं, पहली कंडीशन है ये है कि उन दोनों नंबर के जो स्क्वायर है उनका डिफरेंस कितना है वन हंड्रेड एटी। दूसरी कंडीशन क्या है कि जो स्मॉलर नंबर है वो एट टाइम्स है किसका भाई, लार्जर नंबर का। नहीं नहीं, the square of smaller number, the square of smaller number smaller number क्या है, एट टाइम्स है लार्जर नंबर का। तो वो दोनों नंबर बताने हैं। तो पहले मैं आपको एक्स मेथड से समझाता हूँ, फिर आपको आंसर चॉइस से। तो यहाँ पर जैसे अगर मैंने स्मॉलर नंबर, आप ग्रेटर नंबर ले लो पहले, या कुछ भी अज्यूम कर लो, आपकी मर्जी है। जैसे मैंने जो ग्रेटर नंबर है वो ले लिया x, greater का मतलब लार्जर यहाँ पर, और स्मॉलर नंबर जो है वो मैंने ले लिया y। ठीक है, अलग अलग क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पर जब उनके स्क्वायर का डिफरेंस निकालूंगा तो वन एट्टी आएगा, तो एक लेकर चलता हूँ तो दिक्कत आ रही है, आप चेक कर लेना। तो यहाँ पर फर्स्ट कंडीशन के अकॉर्डिंग इसका स्क्वायर दूसरे का स्क्वायर का डिफरेंस कितना है, वन एटी। दूसरी कंडीशन क्या है भाई, दूसरी कंडीशन ये है कि जो स्मॉलर नंबर है, स्मॉलर नंबर कौन सा भाई, y, यानी इसका स्क्वायर किसके इक्वल है भाई, eight times the larger number, यानी आठ गुना है लार्जर नंबर। हमने क्या माना है भाई, लार्जर नंबर हमने क्या माना है, लार्जर कह लो या ग्रेटर कह लो, ठीक है, वो क्या है, x। ठीक है, यानी y square equal to eight x. अब ये y square equal to eight x जो है, ये वैल्यू पुट कर दो यहाँ पर, यहाँ पर पुट कर दो, ये वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा x square minus y square कितना अभी, वाई स्क्वायर कितना है यहाँ पर निकाला अभी एट एक्स। ठीक है, और इस वन हंड्रेड एटी को इस साइड ले आते हैं, इक्वल टू जीरो। अब इसके फैक्टर बनाते हैं भाई, क्या फैक्टर बनेंगे इसके, एटीन और टेन बनेंगे। एटीन टेन जा कितना होता है वन हंड्रेड एटी, और एटीन में से टेन लेस करेंगे तो कितना आएगा, एट आएगा। तो ये माइनस का ले लेते हैं, ये प्लस का, माइनस प्लस की मल्टीप्लाई माइनस, और माइनस एटीन में से प्लस टेन लेस करेंगे तो माइनस का एट बचेगा। तो मैंने बताया था कि ऐसे फैक्टर बनाने के बाद हमारा फाइनल आंसर यहाँ पर क्या होगा, फाइनल जो रिजल्ट होगा यहाँ पर, अभी तो आंसर नहीं आ रहा होगा मेरे ख्याल से, फाइनल रिजल्ट जो होगा वो क्या होगा, अपोजिट साइन लेना, माइनस एटीन है तो प्लस एटीन, प्लस टेन है तो माइनस टेन, ठीक है, ऐसे ले लेंगे। अब देखिए हमारे पास एक एटीन आ गया, एक टेन आ गया, तो यहाँ पर कोई पॉजिटिव नंबर ऐसा कोई कंडीशन नहीं लगाई है, फिर देख चेक करते हैं। तो हम x क्या लेके चले थे, x लेके चले थे ग्रेटर नंबर, तो ग्रेटर नंबर हमारा क्या आ गया, एटीन आ गया। अब ये एटीन वैल्यू किस में पुट करो, किस में पुट करोगे आप, आप किसी में भी, जैसे मान लो आप यहाँ पर पुट करते हो, यहाँ पर, तो देखिए क्या बनेगा, y square equal to eight, हम x की वैल्यू एटीन पुट कर रहे हैं तो y आ गया। अच्छा एटीन इंटू एट क्या होता है, वन डबल फोर, और स्क्वायर हटाएंगे तो क्या बनेगा, plus minus under root one double four, यानी प्लस ट्वेल्व भी आ गया और माइनस ट्वेल्व भी आ गया। ठीक है, तो जब हमारा नंबर ग्रेटर अठारह हो तो प्लस का बारह भी आएगा और अठारह के साथ माइनस का बारह भी आएगा। तो ये हमारे आंसर आ रहे हैं। अब माइनस टेन आप रखोगे तो दिक्कत आएगी, अब माइनस टेन रखोगे दिक्कत आएगी। जैसे मैं यहाँ पर जो हमारा y square equal to eight x है, यहाँ पर मैं माइनस का टेन पुट कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पर ये माइनस का एट्टी बन गया, और आप स्क्वायर हटाओगे तो plus minus under root minus eighty, तो अंडर रूट के अंदर माइनस, ये तो इमेजरी होता है, ठीक है। तो ये आपका टेंथ लेवल पे नहीं होगा, ये तो इलेवेंथ लेवल पे होता है, ये रियल नंबर नहीं है भाई, समझ हमारी बात। तो हम टेन को कैंसिल कर देंगे क्योंकि ये इमेजरी बना रहा है, तो हम क्या लेंगे, सिर्फ एटीन, और एटीन लेने से भी हमारे दो आंसर आ गए यहाँ पर, प्लस का ट्वेल्व और माइनस का ट्वेल्व, ठीक है। वाई ट्वेल्व भी आ रहा है और नेगेटिव ट्वेल्व भी आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए ए ऑप्शन में एटीन ट्वेल्व है भाई, और दूसरा भी ऑप्शन आ रहा है भाई एटीन माइनस ट्वेल्व, ये भी आ रहा है। तो ये हमारा रिजल्ट आया है, देख लो, चेक कर लो। तो दो दो ऑप्शन आ रहे हैं, तो दो ऑप्शन आ रहे हैं, तो यहाँ पर डी में डाल दिया, ठीक है। देखिए बोथ ए एंड बी दोनों आंसर होंगे, ए भी होगा और बी होगा। तो हम ए और बी की टिक को टिक करने के बजाय किसको करेंगे, डी को। डी हमारा फाइनल ऑप्शन होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उसने लिखा कि दोनों ए और बी ये करेक्ट होंगे, तो डी हमारा फाइनल आंसर है। इस तरह से हम अगर एक्स वाला मेथड यूज करते तो ये लगाना पड़ेगा, तो इससे काफ़ी बड़ा हो रहा है आंसर से। देखिए हमें टाइम बचाना है एमसीक्यू में, तो आंसर से हम फटाफट करेंगे। यहाँ पर उसने बोला है आ, उनके स्क्वायर का डिफरेंस वन एटी, इसको बाद में ट्राई करते, कोई सिंपल वैल्यू चेक करते पहले कि the square of the smaller number is eight times the larger number. चलो चेक करते हैं, square of the smaller number यानी ट्वेल्व का स्क्वायर कितना होता है भाई, वन फोर्टी फोर, ठीक है। दोबारा लिख रहा हूँ, जैसे मैंने ये फर्स्ट ऑप्शन लिया तो इसमें स्मॉलर नंबर कौन सा, ट्वेल्व, ट्वेल्व का स्क्वायर, ठीक है। ये किसको इक्वल आना चाहिए, एट टाइम्स ऑफ किसका भाई, लार्जर नंबर। लार्जर नंबर कितना भाई, अट्ठारह। तो बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस होता है और अठारह अट्ठे कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है। ये चीज़ वेरीफाई हो रही है, तो ये हमारा ऑप्शन है भाई, ये हमारा आंसर है। लेकिन अगर किसी ऑप्शन में बोथ डाल रखा हो तो सारे आंसर चेक करने पड़ेंगे आपको। अगर डी में बोथ ना डाल डाला होता ए और बी तो मैं कुछ नहीं चेक करता, बाकी सीधा ए पे टिक करके अगले क्वेश्चन पे चला जाता। समझ हमारी बात। तो ए और बी डाला रखा हो यहाँ पर, तो मैं अगला भी ट्राई करूंगा। अब ये लेता हूँ कि जैसे ये बोला उसने कि the square of the smaller number यानी एटीन का स्क्वायर, अच्छा इसमें अब स्मॉलर नंबर कौन सा है, माइनस ट्वेल्व, तो माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर किसके इक्वल है अभी, एट टाइम्स लार्जर नंबर का, तो यहाँ पर इसके साथ लार्जर नंबर कौन सा है, अट्ठारह। तो देखते हैं एल एच एस और आर एच एस इक्वल आता नहीं आता। माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होगा, पॉजिटिव वन डबल फोर, और ये भी वन डबल फोर, ये भी आ रहा अभी। तो इस तरह से हमारे दोनों ऑप्शन आ रहे हैं, तो हमारा फाइनल ऑप्शन क्या होगा, डी। समझ में आई बात? तो देखो यहाँ पर टाइम बच रहा है।
ठीक है, दो कंडीशन दे रखी है तो सबसे पहले उस कंडीशन को पकड़ो जो इजी है, जिसमें कैलकुलेशन नहीं है। और वन एटी वाली कंडीशन मैंने क्यों नहीं पकड़ी, क्योंकि दोनों का स्क्वायर करना पड़ता और फिर उनका डिफरेंस कितना आना चाहिए था, वन एटी, तो इसमें टाइम लग सकता है, कर सकते हो ऐसे। अब यहाँ जैसे मैं ये कंडीशन लगा रहा हूँ, क्या कंडीशन है, the difference of square of two number is one eighty, तो एटीन का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर कितना आना चाहिए, वन एटी। अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन लेके चलूँ तो एटीन का स्क्वायर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर, ये वन हंड्रेड फोर्टी फोर। तो चेक करते हैं भाई, आप तीन सौ चौबीस में से एक सौ चवालीस माइनस करोगे तो ये वन एटी आ रहा है, वेरीफाई हो रहा है। ठीक है, तो ये हमारा आंसर बन रहा है। अभी ऐसे ही आप इसको चेक कर लो, ऐसे आप इसको चेक करोगे, एटीन का स्क्वायर माइनस में माइनस ट्वेल्व का होल स्क्वायर कितना आना चाहिए, कितना डिफरेंस आना चाहिए, बोला उसने वन एटी, तो ये भी थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर और माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर तो क्या होगा, one hundred forty four, plus तो बनेगा नहीं यहाँ पर, माइनस माइनस, क्योंकि अंदर ये पॉजिटिव बन जाएगा स्क्वायर ओपन करेंगे तो। तो ये भी वेरीफाई हो रहा है, तो हमारे दोनों आंसर ए और बी आ रहे हैं, तो कौन सा फाइनल ऑप्शन होगा, डी। ठीक है, अब नेक्स्ट करें, देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट में क्या है, Rohan mother is twenty six year older than him. कहने का मतलब ये है कि रोहन की जो माता है वो छब्बीस साल बड़ी है उससे। नेक्स्ट लेते हैं, the product of their ages three years from now will be three hundred sixty. ये कह रहा है जो प्रोडक्ट है, जो मल्टीप्लाई है उनकी एजेस की, कौन सी एजेस की, तीन साल बाद जो बनेगी, उसकी मदर की जो एज बनेगी तीन साल बाद और रोहन की भी जो एज बनेगी तीन साल बाद, अगर उनकी मल्टीप्लाई कर दें तो वो तीन सौ साठ यानी थ्री हंड्रेड सिक्सटी बन, बनेगा। Find Rohan's present age. Present age क्या होगी रोहन की, चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए प्रेजेंट यानी आज की एज रोहन की क्या होगी, एक्स ईयर, एक्स मान लेते हैं। तो मदर, उसकी मदर की एज क्या होगी, वो छब्बीस ओल्डर देन है उससे, यानी छब्बीस साल बड़ी है, तो x plus twenty six. Three year from now will be का मतलब तीन साल बाद, तो मैं प्लस थ्री करूंगा, जब तीन साल बाद होगा यानी आफ्टर थ्री ईयर होगा तो प्लस थ्री करो, थ्री ईयर एगो होगा तो माइनस थ्री करेंगे। तो थ्री ईयर का मतलब तीन साल और इंक्रीज कर दो, कितना बन जाएगा ये, ये बन जाएगा x plus three. और मदर की एज भी बढ़ेगी भाई तीन साल बाद, ये क्या बढ़ेगी, ये बढ़ेगी x plus twenty six plus three, ठीक है। तो ये हो गई x plus three, और मदर की एज कितनी होगी तीन साल बाद, x plus twenty nine. इनका प्रोडक्ट कितना है, थ्री सिक्सटी दे रखा भाई। तो यहाँ से हम मल्टीप्लाई करेंगे, x की x के साथ मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर, फिर x की ट्वेंटी नाइन के साथ, फिर थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, और फिर थ्री ट्वेंटी नाइन की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, एटी सेवन। ये बन गया। अब यहाँ पर इनको एक साथ इकट्ठा कर लो लेफ्ट हैंड साइड में, x square twenty nine x plus three x कितना बनेगा, थर्टी टू एक्स। और अब थ्री सिक्सटी को इधर एटी सेवन की तरफ लाओगे तो माइनस होगा, तो थ्री सिक्सटी में से एटी सेवन माइनस करेंगे तो माइनस का तो साइन आएगा ही आएगा, और कितना बचेगा आप ये माइनस करके देखो कितना बचेगा, टू सेवेंटी थ्री। आप थ्री सिक्सटी में से एटी सेवन माइनस करोगे तो ये कितना आएगा, टेन में से सेवन लेस करेंगे थ्री, फिफ्टीन में से एट सेवन, तो ये टू सेवेंटी थ्री यही बच रहा है भाई, समझ में आया, इक्वल टू जीरो। अब हम फैक्टर बनाएंगे इसके, टू सेवेंटी थ्री के फैक्टर बनाएंगे, ऐसे फैक्टर बनाएंगे कि उनकी मल्टीप्लाई तो टू सेवेंटी थ्री बने माइनस में और उनका टोटल प्लस का थर्टी टू बने। तो ऐसे फैक्टर क्या हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं भाई, प्लस का तो आना चाहिए टोटल तो थर्टी नाइन माइनस सेवन, ये फैक्टर होने चाहिए। अगर आपसे फैक्टर नहीं बन रहे तो आप ऐसे इस तरह से बनाओगे टू सेवेंटी थ्री के, ठीक है। तो देखिए ये नंबर थ्री से डिवाइड होगा, थ्री से और नाइन से कौन सा नंबर डिवाइड होता है, जिसका sum of digit sum of digit divide हो जाए। जैसे two plus seven nine, nine plus three twelve, twelve को कौन डिवाइड करता है, थ्री, तो ये नंबर थ्री से डिवाइड होगा, नाइन से नहीं, ठीक है। अगर इसका टोटल एटीन आ जाता तो ये नंबर थ्री से भी डिवाइड होता और नाइन से भी, तो फिलहाल ये थ्री से डिवाइड हो रहा है। अब नाइन्टी वन सेवन से डिवाइड हो जाए हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए थ्री और थर्टीन की मल्टीप्लाई कितनी होगी, थर्टी नाइन और इनटू में सेवन, तो ये मल्टीप्लाई इतनी तो बनेगी ही बनेगी क्योंकि इसी के फैक्टर बनाए हैं हमने। अब यहाँ पर चेक क्या करना है कि इनका टोटल या डिफरेंस कितना आ जाए, थर्टी टू आ जाए। तो यार अभी थर्टी नाइन में से सेवन लेस करेंगे तो क्या बचेगा, थर्टी टू, प्लस का थर्टी नाइन ले लिया, माइनस का सेवन ले लिया। और अब हम क्या करेंगे, वही शॉर्ट फाइनल रिजल्ट हमारा यहाँ पर क्या होगा, प्लस थर्टी नाइन लिया तो minus thirty nine, minus seven लिया तो प्लस सेवन। तो एज कभी नेगेटिव नहीं होती, तो ये वाला तो ऑप्शन होगा नहीं। एज हमेशा क्या होती है, पॉजिटिव होती है, तो ये हमारा फाइनल आंसर होगा। तो हम रोहन की एज एक्स मान के चले थे, वो कितने आई है, सेवन ईयर I है, तो सेवन ईयर कौन सा ऑप्शन अभी, सी। ठीक है, अगर उसकी मदर की एज कहे कि उसकी मदर की एज क्या होगी, तो आप सेवन में क्या ऐड कर दो, कितने साल बड़ी उसकी मदर की, मदर कितनी साल बड़ी है, ट्वेंटी सिक्स, तो सेवन प्लस ट्वेंटी सिक्स कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री ईयर। उसकी मदर की एज क्या होगी आज, थर्टी थ्री ईयर। लेकिन फिलहाल तो हमें रोहन की एज बतानी थी, वो कितनी आई, सेवन। समझ में आया? तो इसको नोट कर लेना। फिर बता रहा हूँ, इसको हम अगर हमें लिखना पड़ रहा है किसी एग्जाम में इस सॉल्यूशन को, तो हमें ऐसे नहीं करना, वो आपको पता है, आपके टीचर ने कराया होगा। मैं तो यहाँ पर शॉर्ट कर रहा हूँ। अगर आपने यहाँ ऐसे कोई क्वेश्चन लिखवाने वाला आ गया और आपने इस मेथड से कर दिया तो आपको नंबर कट जाएगा, अभी पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो इसको आंसर चॉइस से कर देखते हैं। आंसर चॉइस से देखिए, रोहन की प्रेजेंट एज के ऑप्शन है यहाँ पर ए बी सी डी में एट, टेन, सेवन और नन ऑफ these. अगर रोहन की एज ये वाली लेके चले, अगर रोहन आज आठ साल का है तो उसकी मदर छब्बीस साल बड़ी है भाई, छब्बीस और आठ कितना हो जाएगा, चौंतीस। ठीक है, तो ये जो प्रोडक्ट दे रखा है तीन सौ साठ, ये तीन साल बाद का दे रखा है, तो आठ में तीन ऐड करोगे तो कितना बनेगा, ग्यारह साल। चौंतीस में तीन साल ऐड करोगे तो कितना बनेगा, सैंतीस। तो ग्यारह और सैंतीस की मल्टीप्लाई करेंगे तो लास्ट में सेवन आएगा। देखिए जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो वन और सेवन है लास्ट लास्ट डिजिट, तो लास्ट में इसका जो मल्टीप्लाई करके जो भी आएगा वो कितना आएगा, लास्ट डिजिट सेवन आएगा। लेकिन यहाँ तो लास्ट डिजिट क्या है, जीरो है, तो फर्स्ट ऑप्शन तो नहीं है। ठीक है, अब हम लेते हैं टेन। अगर रोहन की एज टेन है आज, तो उसकी मदर की एज क्या होगी, छब्बीस साल ज़्यादा होगी आज, यानी ट्वेंटी सिक्स प्लस कर दो, ट्वेंटी सिक्स क्या कर दो इसमें प्लस थर्टी सिक्स। प्रोडक्ट जो दे, दे रखा है तीन सौ साठ, वो तीन साल बाद का है, तो तीन साल बाद रोहन की एज क्या होगी, तेरह साल। मदर की एज क्या होगी, थर्टी नाइन। अब आप थ्री और नाइन की मल्टीप्लाई करोगे तो लास्ट में क्या आएगा, थ्री नाइन जा कितना होता है, ट्वेंटी सेवन, यानी लास्ट डिजिट क्या आएगा, सेवन, यानी पूरी मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है आपको। ठीक है, तो यहाँ पर तो जीरो लास्ट डिजिट, तो ये भी ऑप्शन नहीं है। अब सेवन लेते हैं भाई, रोहन की एज सेवन है तो उसकी मदर की एज क्या होगी, ट्वेंटी सिक्स प्लस कर दो, थर्टी थ्री। और तीन साल बाद एज क्या बनेगी रोहन की, तीन प्लस कर दो, दस साल। मदर की एज क्या बनेगी तीन साल बाद, थर्टी सिक्स। और आप इसकी मल्टीप्लाई करते हो तो ये थ्री हंड्रेड सिक्सटी बन रहा है, थ्री हंड्रेड सिक्सटी बन रहा है, वेरीफाई हो रहा है, तो सी हमारा फाइनल ऑप्शन होगा भाई। ठीक है, सिंपल है आंसर चॉइस से, यानी एज वाले क्वेश्चन ज़्यादातर आप आंसर चॉइस से कर सकते हो, एक्स लेने की जरूरत नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
The sum of the reciprocal of Rahman age is three year ago and five year from now is one by three, find his present age. इस क्वेश्चन में ये बताया गया कि रहमान की जो एज है, तीन साल पहले जो एज थी उसका रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल कैसे भाई, अगर किसी की एज बीस साल हो तो उसका रेसिप्रोकल क्या होता है, वन बाई ट्वेंटी। तो तीन साल पहले तीन साल पहले जो एज थी रहमान की उसका रेसिप्रोकल और पाँच साल बाद जो एज बनेगी उसका रेसिप्रोकल का सम कितना बनेगा, वन बाई थ्री। तो बताइए उसकी प्रेजेंट एज क्या है। तो करते हुए शुरू में एक्स मेथड से, यहाँ पर रहमान की प्रेजेंट एज जो है, यहाँ पर प्रेजेंट एज, यहाँ पर तीन साल पहले की एज, यहाँ पर आफ्टर फाइव ईयर एज, ठीक है। रहमान प्रेजेंट एज को एक्स मानो, आज एज उसकी एक्स ईयर है तो तीन साल पहले क्या होगी, एक्स माइनस थ्री माइनस करेंगे। आज एज एक्स है तो पाँच साल बाद क्या बनेगी, प्लस करेंगे एक्स प्लस फाइव। समझ हमारी बात। अब उसने कहा कि जो तीन साल पहले वाली एज है और पाँच साल पहले वाली जो एज है इसका रेसिप्रोकल का सम लेना है, तो इसका रेसिप्रोकल क्या आएगा, one upon x minus three. पाँच साल वाली बाद वाली एज का रेसिप्रोकल क्या आएगा, one upon x plus five. और इसका सम बता दे रखा है भाई, इसका टोटल कितना दे रखा है, वन बाई थ्री। बस अब यहाँ से हमने x की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले हम क्या लेंगे, एल सी एम लेंगे। यहाँ पर एल सी एम में यहाँ पर x plus five आएगा, यहाँ पर x minus three आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर ऊपर क्या बन जाएगा, टू एक्स प्लस में फाइव में से थ्री लेस करेंगे टू, फाइव में से थ्री लेस करेंगे तो ये टू बनना चाहिए, गलती से थ्री राइट कर दिया। नीचे नीचे मल्टीप्लाई करो आप, x की x के साथ एक्स स्क्वायर, मैं थोड़ी डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर रहा हूँ यहाँ पर। और देखिए x की फाइव के साथ होगी तो फाइव एक्स, और इस x की थ्री के साथ होगी तो माइनस थ्री एक्स, प्लस का फाइव एक्स माइनस का थ्री एक्स, क्या बचा, प्लस का टू एक्स, और माइनस थ्री और प्लस फाइव की मल्टीप्लाई माइनस का फिफ्टीन। इस तरह से आप थोड़ी ही डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर सकते हो, समझ हमारी बात। और यहाँ पर one by three cross multiply कर दो आप, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा x square ठीक है, वन की मल्टीप्लाई कर रहा हूँ टू एक्स माइनस फिफ्टीन, अब थ्री की उधर मल्टीप्लाई कर रहे हैं सिक्स एक्स प्लस सिक्स, अब इनको इस तरफ ले आओ। ठीक है, तो मैं यहाँ पर राइट कर रहा हूँ, ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर, सिक्स एक्स इधर आएगा तो माइनस होगा, टू एक्स कितना बचेगा माइनस फोर एक्स, और ये माइनस का twenty one equal to zero. इसका फैक्टर बना लो भाई, क्या बनेंगे, माइनस का सेवन प्लस का थ्री, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन होता है, सेवन में से थ्री लेस करेंगे फोर आएगा, बन रहा है। और हमारा जो फाइनल यहाँ पर आंसर आएगा या रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, ये तो आएगा नहीं कभी, ध्यान रखना कहीं गलती ना कर बैठे। माइनस सेवन आया तो प्लस सेवन लेंगे, प्लस थ्री आया तो माइनस थ्री लेंगे, और साथ में एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पर वन आ रहा अभी तक। अगर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पर मान लो फाइव होता तो मैं अपॉन में फाइव लेता, यहाँ पर भी अपॉन में फाइव लेता, पता नहीं इस बात का। ठीक है, फिलहाल तो वन है तो कुछ लेने की जरूरत नहीं है। एज नेगेटिव नहीं होती, एज तो पॉजिटिव होती है। सेवन हमारा फाइनल आंसर है भाई। तो इस तरह से हमने इसको कंप्लीट कर दिया। अच्छा, यहाँ पर ये मैं बार बार शॉर्ट कर रहा हूँ, इसको नोट कर लेना एक बार, तो मैं इसको थोड़ा कंप्लीट भी करता हूँ, कहीं तुम रियल में लिखने वाली बात आ गई, लिखने वाला क्वेश्चन आ गया तो कहीं गलती ना कर बैठो। क्या फैक्टर बनाए थे हमने, माइनस का सेवन एक्स प्लस का क्या आएगा थ्री एक्स। यहाँ से एक्स कॉमन निकालेंगे, एक्स माइनस सेवन, यहाँ से थ्री कॉमन निकालेंगे, एक्स माइनस सेवन, सारे में से एक्स माइनस सेवन कॉमन निकालेंगे, क्या बचेगा x plus three equal to zero. अब या तो x minus seven equal to zero है या फिर x plus three equal to zero, क्योंकि दो फैक्टर की मल्टीप्लाई जीरो आ रही है। तो यहाँ से x की वैल्यू सेवन आई, यहाँ से x की वैल्यू माइनस थ्री आई, तो ये वैल्यू नेगेटिव आई है तो ये एज नेगेटिव नहीं होती, तो ये तो नहीं लेंगे हम, वैल्यू क्या लेंगे सेवन, यानी x हमने क्या लिया था प्रेजेंट एज, तो प्रेजेंट एज पूछी है कितनी आई सेवन ईयर। समझ आई बच्चों। अब इसको आंसर से भी करते हैं, एज वाले क्वेश्चन ज़्यादातर आप आंसर से कर सकते हो, एक्स मेथड यूज़ करने की जरूरत नहीं है जब ऐसे टाइप पूछी जाए एमसीक्यू टाइप। तो यहाँ पर जैसे थ्री लेते हैं, अगर रोहन की आज एज थ्री है तो तीन साल पहले क्या होगी जीरो, तो ये तो हो ही नहीं सकता भाई, ये तो आया नहीं था इस दुनिया में। समझ वाली बात, ठीक है।
जीरो एज बन रही है ना, अगर आज रोहन की एज थ्री ईयर है तो तीन साल पहले क्या होगी, जीरो, और आप इसका रेसिप्रोकल रेसिप्रोकल करोगे वन बाई जीरो तो ये क्या होता है, नो डिफाइन, तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। दूसरा ये भी नहीं हो सकता क्योंकि प्रेजेंट एज कभी नेगेटिव होती है, एज किसी कभी नेगेटिव होती है, तो ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता बी। अब रह गया सी, सी को चेक करते हैं भाई, सी को चेक करते हैं यहाँ पर। अगर रोहन की एज आज सेवन है, प्रेजेंट एज सेवन है, तो तीन साल पहले क्या होगी, सात में से तीन लेस कर दो, चार साल, चार साल। पांच साल बाद क्या होगी, प्रेजेंट के पांच साल बाद होता है ये, ठीक है, तो सात में पांच, सेवन में फाइव ऐड कर दो, ट्वेल्व ईयर होगी। अब इनका रेसिप्रोकल, इनका भी रेसिप्रोकल का सम अगर वन बाई थ्री आ गया तो हमारा रिजल्ट यही होगा। तो एल सी एम ट्वेल्व आया, ठीक है, तो ये तो आ रहा है फोर बाई ट्वेल्व कितना होता है, वन बाई थ्री। ये देखिए इनके एज का जो रेसिप्रोकल का सम है वो वन बाई थ्री बन रहा है, तो फाइनल हमारा आंसर क्या होगा, सेवन ईयर, यानी सी ऑप्शन होगा। ठीक है, मेरे ख्याल से ये बात समझ में आ गई होगी कि आप एजेस के क्वेश्चन को आंसर चॉइस से कर सकते हो, टाइम बचा सकते हो। नेक्स्ट लेते हैं, नेक्स्ट है the altitude of a right triangle is seven centimetre less than its base. If the hypotenuse is thirteen centimetre find the other two sides. तो यहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल आई है, एल्टीट्यूड यानी उसकी जो हाइट होती है वो कितनी है, सेवन सेंटीमीटर लेस है, किससे, उसके बेस, उसका बेस हमें मानना पड़ेगा अभी कुछ ना कुछ। और हाइपोटेनस यानी हिंदी में इसको कर्ण बोलते हैं, उसका उसकी साइड कितनी है, थर्टीन सेंटीमीटर। तो अदर टू साइड हमें बतानी है, एक साइड हमें पता है, जैसे ये है राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है, ये बेस है भाई, इसको मैं एक्स मान लेता हूँ, इस बेस को एक्स मान लिया, तो इसका जो एल्टीट्यूड है, जो एल्टीट्यूड है वो क्या होगा, सेवन सेंटीमीटर लेस होगा, किससे लेस होगा, इसके बेस से, यानी एक्स माइनस सेवन हो गया एल्टीट्यूड यानी हाइट। और ये हाइपोटेनस होता है, कर्ण होता है, ये कितना दे रखा है, थर्टीन सेंटीमीटर। और राइट एंगल ट्रायंगल में आपको पता है कि पाइथागोरस थ्योरम यूज होती है भाई, ठीक है। अगर मान लो ट्रायंगल ए बी सी है तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, A C square equal to A B square plus B C square, यही होती है पाइथागोरस थ्योरम। यानी ए सी क्या भाई थर्टीन का स्क्वायर ए बी क्या है, एक्स माइनस सेवन का होल स्क्वायर, बी सी क्या है, एक्स का होल स्क्वायर है, तो ये स्क्वायर ओपन कर देते हैं। थर्टीन का स्क्वायर कितना होगा, वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन, इसका whole square, A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square minus two A B, तो ये लगा देते हैं भाई। सेवन का square forty nine minus two A B यानी कितना बनेगा, फोर्टीन एक्स, अच्छा ये प्लस आएगा यहाँ पर, प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब इनको इकट्ठा करते हैं, x square plus x square कितना हो गया, टू एक्स स्क्वायर माइनस का फोर्टीन एक्स, ठीक है। और ये one sixty nine forty nine की तरफ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा भाई, वन हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। अब इसके फैक्टर बनाएंगे, फैक्टर क्या बनेंगे, वन हंड्रेड ट्वेंटी के ऐसे फैक्टर बनाओ कि उनका, अच्छा टू से डिवाइड भी हो रहा है, ये टू से डिवाइड भी हो रहा है, टू से डिवाइड कर दो। देखिए टू कॉमन आ रहा है सभी में, तो इसको टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर बचेगा, यहाँ पर सेवन एक्स बचेगा, यहाँ पर सिक्सटी बचेगा और यहाँ जीरो ही रहेगा, ठीक है। अब क्या फैक्टर बनाए इसके, ट्वेल्व और फाइव, ट्वेल्व फाइव से कितना होता है सिक्सटी, और ट्वेल्व में से फाइव लेस करेंगे तो कितना बचेगा, माइनस का सेवन। तो हमारा यहाँ पर आंसर क्या होगा, हमारा जो रिजल्ट होगा फाइनल वो क्या होगा बच्चों, ठीक है, माइनस बारह है तो प्लस का बारह होगा, प्लस फाइव है तो माइनस का फाइव होगा। लेकिन आपको पता है कि जब यहाँ पर हम ट्रायंगल या एरिया इनमें हम लेंथ को साइड को नेगेटिव कभी नहीं लेते, हम हमेशा क्या लेते हैं, पॉजिटिव। तो साइड कभी नेगेटिव नहीं हो सकती, लेंथ कभी नेगेटिव नहीं हो सकती। तो हम कहेंगे कि जो एक साइड I है, जो एक्स ले लिया था, जो बेस लिया था, वो कितना आया है, ट्वेल्व। यहाँ पर एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेल्व। अगर x की वैल्यू ट्वेल्व आ गई तो दूसरी साइड क्या है, x minus seven, यानी कितना आ जाएगा भाई, ट्वेल्व माइनस सेवन कितना होता है, फाइव। तो अदर टू साइड कितनी आ गई, ट्वेल्व एंड फाइव, क्योंकि एक साइड तो दे रखी थी, थर्टीन तो दे रखी थी, हाइपोटेनस तो दे रखा था, तो हमने बेस निकाल लिया ट्वेल्व और एल्टीट्यूड निकाल लिया फाइव, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा, सी, क्योंकि इसमें ट्वेल्व और फाइव है। समझ में आई बात, इसको नोट कर लेना। अब आंसर से करेंगे तो देखिए ऑप्शन से करते हैं। यहाँ पर आपको पता है कि राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगती है, ये तो कितना दे रखा है, थर्टीन दे रखा है। अगर मैं ए ऑप्शन लूं तो यहाँ पर थर्टीन और सिक्स है, यहाँ पर क्या है, थर्टीन और सिक्स है। साथ में ये बोला है कि जो जो बेस, जो एल्टीट्यूड है वो बेस से कितना लेस है, सेवन। ठीक है, मान लो बेस बेस थर्टीन हो, थर्टीन में से सेवन लेस करें तो कितना आएगा, सिक्स आएगा। ये चीज़ें तो वेरीफाई हो रही है, ये कंडीशन वेरीफाई हो रही है, चेक कर लो। उसके बेस में से सेवन लेस करेंगे तो क्या आएगा, एल्टीट्यूड कितना आएगा, सिक्स आएगा। थर्टीन में से सेवन लेस करेंगे कितना आएगा, सिक्स आएगा। लेकिन देखिए यहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल में, राइट एंगल ट्रायंगल में सबसे बड़ी साइड जो होती है वो क्या होती है, हाइपोटेनस, और वो कितना दे रखा है, थर्टीन। अब जो जो इसकी हाइट यानी एल्टीट्यूड और बेस जो होगा वो थर्टीन से छोटा होगा। समझ में आ रही बात? तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, इसमें क्या साइड दे रखी है, एक थर्टीन दे रखी है, तो हो ही नहीं सकता। साइड जो होंगी ये बेस, ये वाला बेस और ये जो एल्टीट्यूड यानी हाइट जो है ये थर्टीन से स्मॉल होगा। ए ऑप्शन में थर्टीन डाला हुआ है तो ये हो ही नहीं सकता। ठीक है भाई, अब बी वाला चेक करते हैं, इलेवन, मान लो ये बेस इलेवन है तो जो एल्टीट्यूड क्या है, एल्टीट्यूड सेवन सेंटीमीटर लेस है, तो इलेवन में से सेवन लेस करेंगे फोर, वेरीफाई हो रहा है। तो दूसरी कंडीशन वेरीफाई करो। दूसरी कंडीशन क्या है कि पाइथागोरस थ्योरम को वेरीफाई करें, तो इलेवन का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर इक्वल टू थर्टीन का स्क्वायर आना चाहिए, यही तो होता है पाइथागोरस थ्योरम। इसका वन ट्वेंटी वन होता है, इसका सोलह होता है और इसका वन सिक्सटी नाइन होता है। तो ये तो वेरीफाई नहीं हो रहा अभी, ठीक है, not equal आ रहा है। One twenty one plus sixteen कितना होगा, one hundred thirty seven is not equal to one hundred sixty nine, तो ये भी नहीं है। तो सी चेक कर लेते हैं। सी, इसकी साइड, इसका बेस सेवन सेंटीमीटर लेस कर दें तो एल्टीट्यूड फाइव आ रहा है, ये तो वेरीफाई हो रहा है, तो ये तो सभी में हो रहा था, सभी में हो रहा था ना, इसमें भी हो रहा है। ठीक है, जब सभी में सारी चीज़ें वेरीफाई हो रही हो तो वो लेस करने वाली बात छोड़ दा करो, उसको लेस करके मत चेक करा करो। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अब ये पाइथागोरस थ्योरम वेरीफाई करेंगे। ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, कितना आया वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन। तो थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, वो भी वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन होता है। तो ये पाइथागोरस थ्योरम वेरीफाई कर रहा है, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा, सी होगा। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The area of rectangular plot is five hundred twenty eight metre square. The length of the plot is one more than twice its breadth. Find the length of breadth of the plot. एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है भाई, उसका एरिया इतना दे रखा है five hundred twenty eight metre square, और उसकी लेंथ जो है ना वो उसके ब्रेथ के ट्वाइस से एक ज़्यादा है। तो बताइए वो लेंथ और ब्रेथ क्या है। तो देखिए सबसे पहले हम डिटेल में करते हैं। जैसे ये रेक्टेंगुलर प्लॉट है, यहाँ पर इसकी ब्रेथ मान लो x है, तो लेंथ क्या है इसके ट्वाइस से एक ज़्यादा, और इसका एरिया कितना है five hundred twenty eight metre square. ठीक है, तो एरिया क्या होता है, एरिया होता है लेंथ इनटू ब्रेथ। लेंथ हमने क्या निकाली है two x plus one, breadth क्या है x, और एरिया क्या है फाइव हंड्रेड ट्वेंटी एट। तो ये सोल्व कर लो भाई, x से मल्टीप्लाई करेंगे two x square plus x, थोड़ा ठीक कर लेते हैं इसको, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी एट को उधर ले आते हैं। अब इसके फैक्टर बनाएंगे। फैक्टर बनाने से पहले देखिए टू है यहाँ पर इनटू में, तो टू और फाइव हंड्रेड ट्वेंटी एट की मल्टीप्लाई होगी तो क्या होती है भाई वन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स। अब इसके फैक्टर बनाने हैं क्योंकि बड़ा नंबर है तो दो से डिवाइड हो रहा है, दो से डिवाइड हो रहा है, दो से दो से ही हो रहा है यहाँ पर भी, ये आ जाएगा सिक्सटी सिक्स, थर्टी थ्री और इलेवन। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर टू टू जा फोर, फोर टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, नहीं टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू और इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री। तो एक तो थर्टी थ्री हो गया, दूसरा थर्टी टू हो गया, ये माइनस में हो गया, ये प्लस में हो गया। अब चेक कर लो, थर्टी थ्री और थर्टी टू की multiply one thousand fifty six बनेगी, वन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स बनेगी बनेगी। ठीक है, और थर्टी थ्री में से थर्टी टू लेस करेंगे तो क्या बचेगा, प्लस का एक्स। मुझे चाहिए, ये हटाना पड़ेगा, ये थोड़ा गलत हो रहा है, ऐसे हो जाएगा ये प्लस का थर्टी थ्री माइनस का थर्टी टू। अब ठीक है, प्लस तैंतीस में से बत्तीस माइनस करेंगे तो प्लस का एक बचेगा। और नीचे यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट आ गया, तो मैं शॉर्ट मेथड में क्या बता रहा हूँ, जब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट आ जाए तो आपने अपॉन में टू करना है, अपॉन में टू करना है, जो भी कोफिशिएंट होता है भाई। तो फाइनल रिजल्ट क्या होगा हमारा, फाइनल रिजल्ट होगा माइनस थर्टी थ्री, प्लस है तो माइनस, अपोजिट साइन लेना पता है ना। दूसरा भाई plus thirty two upon two यानी सिक्सटीन। तो नेगेटिव तो नहीं होती कोई साइड लेंथ, ये तो है नहीं। हमारा ऑप्शन क्या है, हमारा जो वैल्यू आ रही है पॉजिटिव आ रही है, एक्स आ रही है कितना सिक्सटीन। तो अगर एक्स सिक्सटीन है ब्रेथ सिक्सटीन है तो लेंथ कितनी होगी, तैंतीस। क्यों? क्योंकि लेंथ क्या है उसके ट्वाइस से एक ज़्यादा है भाई। सिक्सटीन का ट्वाइस थर्टी टू, एक प्लस करेंगे थर्टी थ्री, तो डी हमारा फाइनल आंसर है। ठीक है, और नहीं तो यहाँ पर पुट कर दो भाई, एक्स हमने कितना निकाला है सिक्सटीन प्लस वन, तो लेंथ कितनी आ गई थर्टी टू प्लस वन यानी थर्टी थ्री, तो ये डी हमारा आंसर होगा। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हमने इसको फाइंड आउट किया। अब आंसर से देखते हैं। एरिया प्लॉट का दे रखा है फाइव हंड्रेड ट्वेंटी एट, ठीक है, लेंथ उसकी प्लॉट से, लेंथ जो उसकी ब्रेथ से ट्वाइस, उसके ट्वाइस से एक ज़्यादा है। तो देखिए अगर ये ब्रेथ बाईस हो, ट्वेंटी टू हो, तो लेंथ क्या बनेगी, ट्वेंटी टू का ट्वाइस फोर्टी फोर और एक ऐड करेंगे फोर्टी फाइव, ये तो चौबीस आ रहा है, तो ये ऑप्शन नहीं है भाई। ये वाला बी वाला चेक करते हैं, ब्रेथ का ट्वाइस ट्वेंटी फोर में एक ऐड करेंगे पच्चीस, लेंथ पच्चीस आनी चाहिए, यहाँ तो फोर्टी फोर आ रही है, ये भी नहीं है। आगे देखिए, इस ब्रेथ का, यानी ब्रेथ लेंथ से छोटी होती है ना, तो मैं छोटे वाला नंबर ले रहा हूँ ना शुरू में, तो ट्वेल्व का ट्वाइस ट्वेंटी फोर और एक प्लस कर देंगे तो लेंथ आ जाएगी। वही तो बोला लेंथ क्या है, आप ब्रेथ का ट्वाइस करो और एक ऐड कर दो, तो बारह का ट्वाइस क्या होता है चौबीस, चौबीस में एक ऐड करेंगे पच्चीस, ये आ रहा है भाई। ठीक है, अगला भी बन रहा है सिक्सटीन का ट्वाइस थर्टी टू और वन ऐड करेंगे थर्टी थ्री, यानी सी और डी में से एक आंसर है। अब कौन सा आंसर है इस करने, इसके लिए क्या करेंगे, एरिया। एरिया क्या होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी इनकी मल्टीप्लाई पाँच सौ अट्ठाईस आएगी, वही हमारा आंसर होगा। तो देखिए सी ऑप्शन में आप पाँच की और दो की मल्टीप्लाई करोगे तो पाँच और दो की मल्टीप्लाई टेन होती है, यानी लास्ट में जीरो आएगा। यहाँ लास्ट में जीरो नहीं है, यहाँ तो लास्ट में क्या है, डिजिट है एट है, तो सी ऑप्शन नहीं है हमारा, तो फाइनल आंसर क्या होगा डी। ठीक है, इस तरह से हमें आंसर चॉइस से करना है। समझ में आ गया, आंसर चॉइस सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sum of the areas of two square is four hundred sixty eight metre square. If the difference of their perimeters is twenty-four meter, find the sides of the two square. ये दो स्क्वायर हैं, उनकी साइड्स बतानी है, उनका एरिया का सम दे रखा है, उनके पेरीमीटर का डिफरेंस भी दे रखा है। तो थोड़ा समझते हैं इसको, पहले इसकी बातें समझते हैं कि स्क्वायर में होता क्या है। जैसे स्क्वायर की साइड ए है तो ये भी ए, ये भी ए, ये भी ए। स्क्वायर का एरिया क्या होता है भाई, लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी ए इंटू ए, कितना बन जाएगा ए स्क्वायर। पेरीमीटर यानी परिमाप, पेरीमीटर क्या होता है, इसकी जो बाउंड्री है, बाउंड्री कितनी है भाई, कितनी साइड है, फोर। फोर साइड की टोटल लेंथ क्या होती है, पेरीमीटर होती है। तो काउंट कर लो, ए प्लस ए, सारी ए है भाई, ये भी है ए, ये भी ए, ये भी ए, ये भी ए, तो टोटल लेंथ ही पेरीमीटर कहलाती है, कोई भी चीज़ हो, चाहे वो ट्रायंगल हो, स्क्वायर हो, रेक्टेंगल हो, कोई भी चीज़ हो। तो यहाँ पर फोर ए इसका पेरीमीटर हो गया। समझ मारी बात, ठीक है। अब इसने कहा कि the difference of the their perimeter is twenty four. यहाँ पर डिफरेंस कितना दिया है पेरीमीटर का, ट्वेंटी फोर दिया है। तो जैसे मान लो इस स्क्वायर की साइड मैंने x मान ली और दूसरे स्क्वायर की साइड क्या मान ली, y, ठीक है। तो पहली कंडीशन क्या है कि इनके एरिया का सम, तो पहले वाले स्क्वायर का एरिया क्या होगा अभी, एक्स स्क्वायर, दूसरे वाले एरिया दूसरे वाले स्क्वायर का एरिया क्या होगा, वाई स्क्वायर। इनका सम कितना दे रखा है, फोर सिक्सटी एट, ठीक है। दूसरी कंडीशन, इनका जो पेरीमीटर है उनका डिफरेंस कितना है, ट्वेंटी फोर। तो पहले वाले एरिया का, पहले वाले स्क्वायर का पेरीमीटर क्या होगा, फोर एक्स, दूसरे वाले का क्या होगा, फोर वाई। डिफरेंस का मतलब बीच में माइनस, कितना दे रखा है, ट्वेंटी फोर, ठीक है। चार कॉमन निकालो यहाँ से, फोर से डिवाइड कर दो उस साइड भाई, ठीक है। यहाँ से y की वैल्यू निकालो और वहाँ पर पुट कर दो, तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आएगी, x minus six. ये वैल्यू कहाँ पुट कर दो, इसमें x की वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू आ गई तो सब कुछ आ गया, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ इसको सोल्व, एक्स स्क्वायर और y की वैल्यू क्या है, x minus six, put करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर पुट करेंगे, और ऊपर क्या है y के स्क्वायर भाई, equal to four sixty eight. अब ये ओपन कर लेते हैं, होल स्क्वायर ओपन कर लेते हैं भाई, इसको ठीक कर लेते हैं, two x square minus twelve x और माइनस का कितना बचेगा ये फोर थर्टी टू, ये बचेगा इक्वल टू जीरो। दो से डिवाइड भी हो रहा है ये, x square minus six x minus two hundred sixteen equal to zero, ये बन रहा भाई। तो इस तरह से हमने ये फाइंड आउट कर लिया, quadratic equation फाइंड आउट कर ली। अब इसके हमें फैक्टर बनाने हैं। अब फैक्टर क्या बनेंगे, या, या ये आप नोट कर लेना, मैं इसको हटा रहा हूँ।
यहाँ पर हमने quadratic equation क्या फाइंड आउट की है, x square minus six x minus two hundred sixteen, ये फाइंड आउट किया अभी। तो क्या फैक्टर बन सकते हैं इसके, टू हंड्रेड सिक्सटीन के फैक्टर बनाते हैं, दो से डिवाइड हो रहा है, ठीक है, फिर दो से डिवाइड हो रहा है, यहाँ पर फोर आएगा, कर दिया अभी डिवाइड, फिर दो से ट्वेंटी सेवन और ये नाइन पे हो गया अभी, ठीक है। यहाँ से थोड़ा अंदाज़ा आ जाएगा हमें आ, कितना डिफरेंस आना चाहिए सिक्स का, यानी ये बनेगा टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, ठीक है, और इससे नहीं बन रहा, क्या लें, ट्वेल्व और एटीन बन जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ट्वेल्व और एटीन, माइनस का एटीन प्लस का ट्वेल्व, समझ में आई बात। एटीन में से ट्वेल्व लेस करेंगे क्या बचेगा, माइनस का सिक्स, ट्वेल्व और एटीन की मल्टीप्लाई करो क्या आएगा दो सौ सोलह। तो हमारा यहाँ पर फाइनल क्या रहेगा, माइनस ट्वेल्व प्लस एटीन, ठीक है। नेगेटिव वाला कैंसिल हो जाएगा एरिया के अंदर, क्योंकि जो लेंथ होती है वो नेगेटिव नहीं होती, पॉजिटिव होती है। क्या लेंगे, एटीन। तो x हमने क्या लिया था, एक स्क्वायर की साइड ली थी, कितनी आई एटीन, ठीक है। अब ये पुट कर दो, कहाँ पर पुट कर दो, इसमें पुट कर दो, यहाँ पर इधर नीचे x की जगह एटीन पुट करेंगे तो y कितना आ गया, y आ गया ट्वेल्व, ठीक है। तो ट्वेल्व और एटीन ये हमारा आंसर होगा। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन आया, ठीक है। दोनों स्क्वायर की साइड हमने निकाल दी, एक स्क्वायर की साइड x मानी थी, दूसरे स्क्वायर की साइड y मानी थी। तो x वाली साइड एटीन आई तो y वाली क्या आएगी ट्वेल्व, यहाँ पर पुट कर देंगे इसके अंदर, इसको नोट कर लेना। अब हम इसको आंसर से भी करते हैं। जैसे फर्स्ट ऑप्शन है, उसने बोला है कि if if the difference of their perimeter is twenty four, तो स्क्वायर का पेरीमीटर क्या होता है, फोर इंटू साइड। तो देखिए यहाँ पर फोर इंटू साइड करोगे, एटीन इंटू फोर, ठीक है, ट्वेल्व इंटू फोर, तो seventy two minus forty eight का डिफरेंस कितना आ गया, ट्वेंटी फोर आ गया। वेरीफाई हो रहा है अभी, हो रहा है ना।
अब अगर ये वेरीफाई हो रहा है फर्स्ट ऑप्शन, तो हम इसका एरिया भी वेरीफाई कर लेते हैं। वो क्या है, sum of area of two squares, कितना आना चाहिए, फोर हंड्रेड सिक्सटी एट। तो एरिया क्या होता है, साइड का स्क्वायर यानी एटीन का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर कितना आना चाहिए, फोर हंड्रेड सिक्सटी एट। Check कर लेते हैं आता नहीं आता। तो इसका एरिया कितना होता है, साइड इसका स्क्वायर कितना होता है, एटीन का three hundred twenty four, twelve का square one hundred forty four. Check करते हैं भाई बनता नहीं बनता, ऐड करोगे आप इसमें तो ये बन रहा है भाई four hundred sixty eight equal to four hundred sixty eight. आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, हमारा ऑप्शन क्या है, ए है। ठीक है, समझ में आई ना कैसे चेक किया है। सबसे पहले मैंने जो कैलकुलेशन कम है वो चेक करेंगे, क्या, if the difference of their perimeter is twenty four, तो पेरीमीटर होता है स्क्वायर का फोर इंटू साइड, तो four into eighteen seventy two, four into twelve forty eight का डिफरेंस ट्वेंटी फोर बन जाए तो ये चीज़ वेरीफाई हो जाएगी। तो ये बन रहा है, ये बन रहा है भाई। अगर एक चीज़ वेरीफाई हो रही है और आगे हमें ऑप्शन चेक नहीं करने, तो इससे अच्छा आप दूसरे पहले वाली कंडीशन भी चेक कर लो, एरिया वाली। ठीक है, इनके इनका जो एरिया है वो उनका सम कितना आना चाहिए, फोर हंड्रेड सिक्सटी एट। तो देखिए एरिया क्या होता है, साइड का स्क्वायर एटीन का square three hundred twenty four, twelve का स्क्वायर वन हंड्रेड फोर्टी फोर। आप ऐड करोगे तो कितना आएगा, फोर हंड्रेड सिक्सटी एट। दोनों कंडीशन सेटिस्फाई, तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा राइट आंसर। ठीक है, करें नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो, the diagonal of a rectangular field is sixty metre more than the shorter side. If the longer side is thirty metre more than the shorter side, find the side of the field. यहाँ पर एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है, फील्ड है, तो उसका जो डायगोनल है विकर्ण वो साठ मीटर ज़्यादा है उसकी जो शॉर्टर साइड होती है। शॉर्टर साइड कौन सी होती है रेक्टेंगुलर में, ब्रेथ यानी चौड़ाई, और जो लॉन्गर साइड यानी लेंथ वो क्या है, थर्टी मीटर ज़्यादा, वो भी किससे ज़्यादा है, शॉर्टर साइड यानी ब्रेथ से। तो उनकी साइड बतानी है यानी लेंथ और ब्रेथ बतानी है हमें। तो देखिए जैसे ये कोई रेक्टेंगुलर फील्ड है, ये इसकी शॉर्टर साइड है, इसको एक्स मान लेते हैं, ये इसका डायगोनल हो गया। डायगोनल क्या बोला है, डायगोनल यानी विकर्ण क्या बोला है, सिक्सटी मीटर ज़्यादा है किससे, शॉर्टर साइड से। शॉर्टर साइड हमने क्या मानी है, एक्स, यानी सिक्सटी कितना हो जाएगा, एक्स प्लस सिक्सटी। और ये कितना हो जाएगा भाई, जो लॉन्गर साइड है, लॉन्गर साइड यानी नीचे वाली ये लेंथ, ये थर्टी मीटर ज़्यादा है किससे, शॉर्टर यानी एक्स से, तो ये एक्स प्लस थर्टी हो जाएगा। और देखिए अब यहाँ पर यहाँ पर एरिया तो दे नहीं रखा, अगर एरिया दे, दिया होता तो लेंथ इंटू ब्रेथ कर देता इक्वल टू एरिया। तो यहाँ पर क्या बन रहा है, डायगोनल दे रखा है, तो ये देखिए इस रेक्टेंगल के अंदर ये क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है। तो राइट एंगल ट्रायंगल की हमारी हमारे पास तीनों साइड आ चुकी है, एक्स यानी हाइट, ये भी एक्स प्लस थर्टी और ये हाइपोटेनस एक्स प्लस सिक्सटी। तो पाइथागोरस थ्योरम यूज करो भाई, पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। तो वो क्या होती है, एक्स प्लस सिक्सटी का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स प्लस थर्टी। इसको सोल्व कर लो भाई, ओपन कर लो, तो ये आएगा एक्स स्क्वायर प्लस सिक्सटी का स्क्वायर कितना होता है, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और डबल जीरो बन जाएगी स्क्वायर में, क्यूब हो तो तीन जीरो बनती है, पावर फोर हो तो फोर जीरो बनती है, ठीक है। ऐसे प्लस में कितना बन जाएगा, टू ए बी यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी एक्स। जब ए प्लस बी का होल स्क्वायर ओपन करते हैं तो a square plus b square plus two a b. आगे एक्स स्क्वायर, अब ये वाला होल स्क्वायर ओपन करो, थर्टी का square nine hundred plus sixty x, x square से एक्स स्क्वायर कैंसिल, ये वाला एक्स स्क्वायर इधर ले लो, ठीक है। यहाँ पर सिक्सटी एक्स है और वन ट्वेंटी एक्स को सिक्सटी एक्स की तरफ लेके जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, माइनस का सिक्सटी एक्स ही रह जाएगा। नाइन हंड्रेड की तरफ थर्टी सिक्स हंड्रेड लेके जाएंगे तो माइनस का ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रह जाएगा, इक्वल टू जीरो। अब इसके फैक्टर बनाने हैं, इसके फैक्टर क्या बनेंगे, इसके फैक्टर क्या बन सकते हैं बताओ, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड के यहाँ पर बना लेते हैं। यहाँ पर तीन पे जा रहा भाई नाइन हंड्रेड, तीन पे जा रहा है थ्री हंड्रेड, तीन पे हंड्रेड, ठीक है। अब फोर पे ले लो सीधा, या टू पे ले लो, पचास पे, फिर टू पे, पच्चीस पे और फिर पाँच पाँच पे। ये देखिए थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, एटीन फाइव जा नाइन्टी, ठीक है। और बाकी क्या बच गया, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी। तो नाइन्टी और थर्टी का डिफरेंस सिक्सटी आ रहा है। तो इस तरह से आपने फैक्टर बना के चेक करना है कि उसका डिफरेंस कितना आ जाए, ये सिक्सटी आ जाए। तो अब यहाँ पर हम क्या लेंगे, माइनस का नाइन्टी लेंगे और प्लस का थर्टी लेंगे, क्योंकि नाइन्टी में से थर्टी लेस करेंगे तो माइनस का सिक्सटी बचेगा। और इनकी मल्टीप्लाई कितनी आ रही है, माइनस का ट्वेंटी सेवन हंड्रेड। तो फाइनल यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, माइनस नाइन्टी लिया है तो प्लस का नाइन्टी, प्लस थर्टी लिया तो माइनस थर्टी, और नेगेटिव लेंथ हम लेते नहीं तो हम क्या लेंगे नाइन्टी। तो x हमारा नाइन्टी आ गया, ये हमारा नाइन्टी आ गया, तो ये कितना आएगा नाइन्टी प्लस थर्टी यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो नाइन्टी और वन हंड्रेड ट्वेंटी कौन सा ऑप्शन होगा, ए। समझ में आया? ठीक है, मुश्किल नहीं है, सिंपल हमने पाइथागोरस थ्योरम लगाई है और उसका quadratic equation बन गया और फैक्टर बनाए हैं। बस यहाँ पर फैक्टर अगर बड़ा नंबर आ जाता है तो आप इस तरह से बना लो, और हमें चेक करना पड़ेगा कि जिसका डिफरेंस सिक्सटी आए वो उस तरह से लेना है। अब इसको आंसर चॉइस से भी करते हैं। तो यहाँ पर दोनों दोनों साइड है लेंथ और ब्रेथ। उसने एक कंडीशन बताई थी कि जो लॉन्गर साइड है वो थर्टी मीटर ज़्यादा है उसके उसके छोटी साइड से। तो देखिए अगर छोटी साइड नब्बे है तो बड़ी साइड क्या होगी, थर्टी ज़्यादा यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी। नब्बे में तीस ऐड करोगे कितना आ रहा है, वन हंड्रेड ट्वेंटी आ रहा है, यानी फर्स्ट ऑप्शन वेरीफाई हो रहा है। तो दूसरी कंडीशन को भी वेरीफाई करो आप, ठीक है। पहली कंडीशन हमने कैसे चेक करी, लॉन्गर साइड यानी लेंथ थर्टी मीटर ज़्यादा है किससे, शॉर्टर साइड यानी ब्रेथ से। यानी अगर आप नब्बे में तीस प्लस करते हो तो एक सौ बीस बनेगा ही बनेगा। अब हम क्या करते हैं कि जो इसका डायगोनल है वो कितना आ जाए, सिक्सटी आ जाए। इसका जो डायगोनल है वो सिक्सटी मीटर ज़्यादा आ जाए, किससे किससे ज़्यादा आ जाए भाई, छोटे वाली साइड से। यानी नब्बे में साठ प्लस करोगे आप, नब्बे में सिक्सटी प्लस करोगे कितना आएगा, वन हंड्रेड फिफ्टी, ठीक है। तो अब ये कैसे वेरीफाई करोगे, देखो राइट एंगल ट्रायंगल में, जैसे ये राइट एंगल ट्रायंगल है, जैसे तीन चार और पाँच है, क्या साइड है, तीन चार पाँच, इधर वाला ये हाइपोटेनस है। इसको मैं दस से मल्टीप्लाई कर दूं, तीस चालीस पचास, इसको मैंने दस से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। इसको मैं तीन से मल्टीप्लाई कर दूं, नब्बे एक सौ बीस एक सौ पचास, ये ट्रिपलेट बोलते हैं इनको। ये पाइथागोरस थ्योरम को वेरीफाई करेंगे ही करेंगे, ठीक है। तो वही हो रहा है, नब्बे एक सौ बीस एक सौ पचास, वेरीफाई करेगी करेगी। तो हमारा फाइनल आंसर क्या होगा, ए। ठीक है, समझ में नहीं आया तो मैं दोबारा फिर बताता हूं। देखिए राइट एंगल ट्रायंगल में अगर इसकी साइड ये तीन और ये चार है तो ये पाँच आएगा। आप पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो पाँच आएगा ही आएगा, चेक कर लेना।
तो जैसे मैंने तीन चार पाँच ले लिया, अब मैं ट्रिपलेट, जैसे इसको ट्रिपलेट बोलते हैं, अगर मैं इसको दो से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये साइड दो तिया छः, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, ये वेरीफाई होगा ही होगा, पाइथागोरस थ्योरम सेटिस्फाई होगी होगी, ठीक है। अगर मैं इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दूं, चाहे ऊपर वाले को चाहे नीचे वाले को, मान लो मैं इसको करता हूँ नीचे वाले को, टेन सिक्स जा सिक्सटी, एट्टी, हंड्रेड, तो ये भी पाइथागोरस थ्योरम को वेरीफाई करेगा ही करेगा। ऐसे ही मैं इसको ऐसे मैं इसको थर्टी से मल्टीप्लाई कर दूं तो थर्टी थ्री जा नाइन्टी, थर्टी फोर जा one hundred twenty, thirty five जा कितना होगा, थर्टी फाइव जा वन हंड्रेड फिफ्टी, तो ये भी वेरीफाई करेगा करेगा। और यहाँ पर देखिए नाइन्टी आ रहा है, वन ट्वेंटी आ रहा है, नाइन्टी आ रहा है, वन ट्वेंटी आ रहा है, इसकी इसका वेट है। और ये क्या है, ये क्या है, लेंथ, ये इसको ब्रेथ को लो या हाइट के लो, इसको बेस के लो या लेंथ के लो, और आप यहाँ पर रखोगे तो ये पाइथागोरस थ्योरम से वन फिफ्टी आएगा ही आएगा। और वैसे भी आ रहा है, इसने बोला है कि जो इसका डायगोनल है, जो हाइपोटेनस है, वो सिक्सटी मीटर ज़्यादा है। सिक्सटी मीटर ज़्यादा किससे है, शॉर्टर साइड। शॉर्टर साइड कौन सी है, नब्बे। तो नब्बे में आप सिक्सटी प्लस करोगे, नब्बे में आप सिक्सटी प्लस करोगे तो कितना आएगा, वन हंड्रेड फिफ्टी। यानी तीसरी साइड क्या आ गई, वन हंड्रेड फिफ्टी। यहाँ पर भी क्या आ रही है, वन हंड्रेड फिफ्टी। समझ में आ रहा है? तो इस तरह से आप ट्रिपलेट से फटाफट इसको चेक कर सकते हो, पाइथागोरस थ्योरम लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, two water taps together can fill a tank in nine and three by eight hours. The tap of larger diameter takes ten hours less than the smaller one to fill the tank separately. Find the time in which each tap can separately fill the tank. इसमें क्या कहा है कि दो टैप हैं, दो टूंटी हैं भाई, और वो दोनों मिलकर एक टैंक को इतने टाइम में फिल कर देती, nine and three by eight. Nine and three by eight का मतलब क्या है यहाँ पर, एट से एट नाइन से seventy two plus three seventy five by eight, इतने आर में दोनों टैप मिलकर उस टैंक को फिल कर देती है। जो बड़ी टैप है, बड़ी टैप क्या है, जिसका डायमीटर बड़ा है, the tap of larger diameter, ठीक है, जिसका डायमीटर बड़ा होगा वो टैप क्या होगी, बड़ी कहलाएगी भाई, और कम टाइम लगाएगी, तो वो दस घंटे कम लगाती है, किससे भाई, जो स्मॉलर टैप है जिसका डायमीटर कम है उससे। तो find the time in which each tap can separately, यानी अलग अलग हम टैप से टैंक को भरवाएं तो अलग अलग वो कितना टाइम लगाएंगी, ये इसका क्वेश्चन है। तो कैसे करेंगे देखिए, जो स्मॉलर टैप है उसको वो टाइम लगाती है समझ लो एक्स आवर्स, कितना टाइम लगाती है, एक्स आवर्स। और जो लार्जर है जिसका डायमीटर ज़्यादा है वो टाइम क्या लगाएगी, दस घंटे कम, यानी एक्स माइनस टेन। ठीक है, समझ लो ये एक्स घंटे में फिल कर सकती है और ये एक्स माइनस टेन our में। तो जब ऐसे क्वेश्चन होते हैं पाइप एंड सिस्टर्न, पाइप और टंकी वाले या टाइम एंड वर्क वाले, तो हम कैसे करते हैं भाई, एक घंटे का वर्क निकालेंगे कैसे, इनको ऐसे रेसिप्रोकल लेंगे वन बाई एक्स, इसको भी क्या लेंगे reciprocal one by x minus ten time and work में, और पाइप एंड सिस्टर्न में हम हमेशा लेंगे कि ये एक घंटे का वर्क होता है, एक घंटे में कितना फिल किया, एक घंटे में कितना काम किया। ठीक है, तो, तो प्लस करेंगे कितना भाई, कितना टाइम लगा भाई टोटल, ये आप लोगे ये बनेगा सेवेंटी फाइव बाई एट बना था ना, ये ये सेवेंटी फाइव बाई एट बना था, तो इसको भी हम पलट देंगे, ये कितना हो जाएगा एट बाई सेवेंटी फाइव, और इस तरह से इसको सोल्व करेंगे, quadratic इक्वेशन बनेगी। इसका एल सी एम ले लेंगे, मैं सीधी मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर देंगे साथ के साथ, तो ये आ जाएगा eight x square minus eighty x. ठीक है, उधर कितना आ जाएगा one fifty minus seven fifty, अच्छा ये एक्स आएगा वन फिफ्टी एक्स और ये माइनस सेवन फिफ्टी। इसको थोड़ा और ठीक कर लो, एट एक्स स्क्वायर माइनस ये इधर आएगा तो माइनस का टू थर्टी एक्स और इधर ये प्लस का seven fifty equal to zero, और ये डिवाइड हो रहा है टू से डिवाइड हो रहा है, टू से डिवाइड कर दो, four x square minus two से डिवाइड कर रहे हैं हम, तो ये आ रहा है कितना आएगा, नहीं इतना नहीं बनेगा, ये टू हंड्रेड थर्टी को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या बनेगा ये, और सेवन फिफ्टी को टू से डिवाइड करेंगे कितना बनेगा, टू थ्री जा सिक्स, टू सेवन जा इतना बनेगा। ठीक है, अब इसके हमें फैक्टर बनाने हैं भाई, क्या फैक्टर बनेंगे, सबसे पहले हम फोर और इसको मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, इसकी मल्टीप्लाई क्या आएगी, फोर और थ्री सेवेंटी फाइव की मल्टीप्लाई क्या आएगी, ये आएगी इतनी बनेगी भाई, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर सेवन जा twenty eight plus two thirty, और ये फिफ्टीन हंड्रेड बनेगा। ठीक है, तो हंड्रेड आ रहा तो हंड्रेड के चांसेस अभी, और यहाँ पर फिफ्टीन, ये फैक्टर बन गए, माइनस का हंड्रेड प्लस का फिफ्टीन, या माइनस का ही ले लेते हैं, माइनस का बनेगा।
तो हंड्रेड बाई क्या लेंगे, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है फोर, तो hundred by four, fifteen by four. तो फाइनल हमारा क्या होगा, जो फाइनल रिजल्ट होगा वो क्या होगा, हंड्रेड बाई फोर कितना होता है ट्वेंटी फाइव, माइनस आया तो कितना आएगा ट्वेंटी फाइव, और ये फिफ्टीन बाई फोर। ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव है ऑप्शन में, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। तो अगर x twenty five है तो यहाँ पर पुट करेंगे हम, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव माइनस टेन कितना आ गया फिफ्टीन, तो फिफ्टीन वाला ऑप्शन कौन सा है सी। तो सी हमारा फाइनल ऑप्शन होगा कि एक टैप यानी छोटी टैप टैंक को भरने में पच्चीस घंटे लगाती है, तो जिसका डायमीटर बड़ा है वो अकेले उसको पंद्रह घंटे में फिल कर देगी। अब आप कहोगे कि ये क्यों नहीं लिया, ये मैंने क्यों नहीं लिया, चेक कर लो। ये जो फिफ्टीन बाई फोर है अगर आप यहाँ पर पुट करोगे x की जगह, आगे क्या माइनस टेन, तो ये नेगेटिव आएगा। ठीक है, चेक कर लो, ये नेगेटिव आएगा। फिफ्टीन बाई फोर होता कितना है वैसे डेसिमल में निकाले तो, अगर ये फिफ्टीन को फोर से डिवाइड करें कितना आएगा थ्री पॉइंट सेवेंटी फाइव, और three point seventy five ten में से माइनस करें तो माइनस में आएगा। रिजल्ट किस में आएगा माइनस में। तो माइनस में कभी टाइम होता है क्या? बड़ा टैप जो टैंक को फिल करेगा जिसका डायमीटर बड़ा है, क्या वो माइनस में टाइम निकालेगा? नहीं। तो फिफ्टीन बाई फोर हम नहीं लेंगे, हम क्या लेंगे ट्वेंटी फोर। तो smaller tap twenty five R, जो डायमीटर जिसका बड़ा है वो फिफ्टीन are, तो ये हमारा फाइनल आंसर है सी ऑप्शन। अब इसको हम आंसर से करते हैं क्योंकि ये तो काफ़ी बड़ा हो गया था। आंसर से देखिए, आंसर के लिए मैं एक ट्रिक बताता हूँ इसके टाइम एंड वर्क और पाइप एंड सिस्टर्न में हम एक ट्रिक यूज करेंगे। वो क्या है कि जैसे हम ऑप्शन से कर रहे हैं और सबसे पहले मैं इजी ऑप्शन ले रहा हूँ। इजी कौन सा भाई, जो फ्रैक्शन में नहीं है। जैसे ये ट्वेंटी फाइव और फिफ्टीन ये फ्रैक्शन में नहीं है, ये ले रहा हूँ। तो यहाँ पर लिख लेते हैं कि एक तो ट्वेंटी फाइव are, मान लो एक एक टैप है ए और दूसरी टैप है बी, ये पच्चीस घंटे में फिल कर सकती है और ये पंद्रह घंटे में फिल कर सकती है। सी ऑप्शन ले रहा हूँ। तो क्या करें, शॉर्ट मेथड है भाई ये ये आपने कभी भी एग्जाम में अगर आपको लिखना पड़ रहा है तो इस मेथड से नहीं लिखना आपने। हाँ, आपको ऑब्जेक्टिव यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिले हुए हैं, टिक करना है तो आप इस शॉर्ट मेथड से कर सकते हो। क्या करो आप, इन टाइम का एल सी एम ले लो, पच्चीस और पंद्रह का एल सी एम ले लो, ऐसा नंबर ले लो जो पच्चीस और पंद्रह से डिवाइड हो जाए। तो ऐसा नंबर कौन सा, सेवेंटी फाइव। यानी एक किस्म का हमने टैंक की कैपेसिटी कितनी मान ली, सेवेंटी फाइव। ठीक है, जैसे टाइम एंड वर्क होता तो हम क्या कहते हैं कि वो सेवेंटी फाइव को टोटल वर्क मान लिया।
ठीक है, यहाँ पर आप पार्ट बोलो कि कि ये जो ए है, ए टैप जो है वो पच्चीस घंटे में पच्चीस सेवेंटी फाइव पार्ट फिल कर सकता है, क्योंकि टैंक की जो कैपेसिटी वो कितनी मानी है हमने, सेवेंटी फाइव पार्ट। और ये पंद्रह घंटे में कितना फिल कर सकता है, सारे के सारे सेवेंटी फाइव। एक घंटे में कितना फिल करेगा, पच्चीस से सेवेंटी फाइव को डिवाइड कर दो, पच्चीस को सेवेंटी फाइव से डिवाइड करोगे कितना आएगा, थ्री। ऐसे ही ये बी वाला टैब पंद्रह घंटे में सारे पार्ट भर देता है सेवेंटी फाइव, तो एक घंटे में कितना भरेगा, पंद्रह से डिवाइड कर दो, पंद्रह से सेवेंटी फाइव को डिवाइड करो कितना आएगा, फाइव। ठीक है, अब दोनों मिलकर दोनों मिलकर ठीक है, जब दोनों मिलकर कितना टाइम लगाएंगे तो क्या होता है, क्या होता है, ऊपर तो होता है यहाँ पर टोटल पार्ट या टोटल वर्क, टोटल पार्ट, और नीचे होती है उनकी एफिशिएंसी, कार्यक्षमता। ये एफिशिएंसी है, ये एफिशिएंसी है थ्री, यानी ए टैब की एफिशिएंसी थ्री है, बी टैब की फाइव है। ठीक है, तो नीचे टोटल एफिशिएंसी, तो सेवेंटी फाइव अपॉन में थ्री प्लस फाइव कितना होगा अभी, eight, seventy five by eight. ये क्या है, सेवेंटी फाइव बाई एट है, ये क्या है भाई, सेवेंटी फाइव बाई एट है। तो ये तो वेरीफाई हो रहा है, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा, सी। समझ में आया? ठीक है, तो इस तरह से हम शॉर्ट कर सकते हैं। थोड़ा और बता देता हूँ, जैसे मान लो मैं ए ऑप्शन ट्राई करता हूँ, वैसे हमारा सी आंसर आ चुका है। आपने आंसर चॉइस से करना है तो आपको जो इजी लगे वही सिलेक्ट करने हैं शुरू में, फ्रैक्शन वाले बाद में ट्राई करने हैं। अगर आंसर ना मिले तब फ्रैक्शन वाले ट्राई करेंगे। फिलहाल मुझे आंसर मिल चुका है, फिर भी मैं आपको और समझा रहा हूँ ताकि आपको पता लग जाए कि ये ट्रिक क्या है। और जैसे इस ए ऑप्शन लेते हैं पच्चीस घंटे और ये, तो ए पच्चीस ले लिया और बी मान लो बी दूसरे टैब का नाम है फिफ्टीन बाई फोर are ले लिया। इनका एल सी एम पच्चीस और पंद्रह का एल सी एम सेवेंटी five, पच्चीस से आपने सेवेंटी फाइव को डिवाइड करना थ्री, और सेवेंटी फाइव को किससे डिवाइड करना फिफ्टीन बाई फोर से, तो ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी, क्योंकि फोर ऊपर जाएगा तो फोर फाइव जा ट्वेंटी। ठीक है, तो ए प्लस बी कैसे होगा, टोटल टोटल ऊपर लेंगे, नीचे इनकी एफिशिएंसी थ्री और ट्वेंटी एफिशिएंसी है भाई ट्वेंटी थ्री, तो ये दोनों मिलकर ये टाइम लगाएंगे seventy five by twenty three, लेकिन दोनों मिलकर तो कितना टाइम लगा रहे हैं सेवेंटी फाइव अपॉन एट, तो ये मैच नहीं कर रहा, तो ये हमारा ऑप्शन नहीं है। ठीक है, आप तो समझ में आ गया। तो time and work and pipe and cistern वाले क्वेश्चन को आप शॉर्ट मेथड से ऐसे कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ट्रेन ट्रेवल कर रही है three sixty kilometre at uniform speed. If the speed had been five kilometre more it would have been it would have taken one hour less for the same journey. Find the speed of the train. यानी जो डिस्टेंस है वो थ्री सिक्सटी किलोमीटर है, यानी ट्रेन ने यूनिफॉर्म स्पीड से ये डिस्टेंस कवर किया। अगर उसकी स्पीड हम ज़्यादा कर दें, भाई ज़्यादा स्पीड करेंगे, ज़्यादा हम ट्रेन या गाड़ी को भगाएंगे तो जल्दी पहुंच जाएंगे।
तो यहाँ पर कितनी स्पीड की बढ़ाई है, फाइव किलोमीटर पर पर आवर। तो अब कितना घंटा, कितने घंटे कम लगेंगे, एक घंटा कम लगेगा। ठीक है, तो स्पीड क्या होगी ट्रेन की, पहले मेथड से करते हैं। पहले समझो कि जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम। दूरी दो जो होती है वो चाल गुना समय होती है, ये हिंदी मीडियम के लिए है भी। तो यहाँ पर हमें स्पीड निकालनी है, तो स्पीड का मेथड क्या बनेगा, डिस्टेंस को डिवाइड कर दो। डिस्टेंस को किससे डिवाइड करेंगे, टाइम से, क्योंकि टाइम उधर डिस्टेंस की तरफ जाएगा तो अपॉन में जाएगा ना। ठीक है, ये बनेगा भाई। तो यहाँ पर स्पीड को मानते हैं, let speed क्या होगी, एक्स किलोमीटर पर आवर। ठीक है, न्यू स्पीड क्या होगी, न्यू स्पीड होगी x plus five kilometre per hour, क्योंकि स्पीड इंक्रीज कर दी भाई। तो इसको बनाना कैसे है, देखिए यहाँ पर बनाएंगे, टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। ठीक है, तो मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, पहले टाइम जो लग रहा था तीन सौ साठ किलोमीटर कवर करने में किस स्पीड से भाई, एक्स स्पीड से। अब जो टाइम लग रहा है तीन सौ साठ किलोमीटर कवर करने में किस स्पीड से भाई, पाँच किलोमीटर ज़्यादा स्पीड से, पाँच किलोमीटर पर आवर स्पीड ज़्यादा से। कितना टाइम कम लग रहा है, एक घंटा कम लग रहा है। तो एक घंटा कम लगे या ज़्यादा लगे उसका मतलब क्या होता है, डिफरेंस ऑफ the time. तो टाइम का डिफरेंस कितना है, वन आवर। ठीक है, अब यहाँ से x की वैल्यू निकालनी है। यहाँ से आप quadratic इक्वेशन बनाओगे और x की वैल्यू फाइंड आउट करोगे। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं भाई, या एल सी एम लेते हैं। एल सी एम आया x into x plus five. यहाँ पर यहाँ पर देखिए थ्री सिक्सटी कॉमन पहले निकाल लो, यहाँ पर x plus five आएगा, तो यहाँ पर माइनस एक्स आएगा, यहाँ पर इक्वल टू वन आएगा। x से x क्या हो गया, कैंसिल। ठीक है, इस तरह से यहाँ पर बना रहा हूँ मैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे भाई, x square plus five x और ये आ जाएगा माइनस का, ये मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, इक्वल टू जीरो। ठीक है, तो अब इसके फैक्टर बनाएंगे हम। इसके फैक्टर क्या बन सकते हैं, क्या फैक्टर हो सकते हैं भाई, अट्ठारह सौ के सौ वाला बनेगा, सौ वाला मुश्किल है। हम यहाँ पर डिफरेंस फाइव लाना ना, अगर मैं यहाँ पर फोर्टी लूँ और यहाँ पर फोर्टी फाइव लूँ तो ये बन रहा है भाई।
ये बन रहा है, पैंतालीस प्लस का ले लिया, ये माइनस का ले लिया, ठीक है। तो फाइनल क्या होगा, फाइनल चालीस होगा, क्योंकि पैंतालीस तो माइनस में आ जाएगा, ठीक। अपोजिट साइन लेना ना जब फाइनल रिजल्ट लेते हैं तो, तो ये तो नहीं लेंगे, क्या आएगा चालीस। तो क्या स्पीड आएगी भाई, चालीस। ये हमारा फाइनल आंसर है। अब इसको आंसर चॉइस से भी करते हैं। आंसर चॉइस से कैसे करेंगे, देखिए उसने कहा कि पहले जो स्पीड थी और तीन सौ साठ किलोमीटर डिस्टेंस कवर करती थी ट्रेन, अब स्पीड को पाँच किलोमीटर पर आवर इंक्रीज कर दिया, तो अब वो टाइम जो लगता था, पहले मान लो पहले मान लो बीस घंटे टाइम लगता था, अब वो उन्नीस घंटे लगेगा, यानी एक घंटे कम हो जाएगा। समझ में आई बात? तो चेक करते हैं भी, जिसका एक घंटे डिफरेंस आएगा वही हमारा आंसर होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन लेते हैं चालीस, ठीक है। तो कितना टाइम लगता था शुरू में, डिस्टेंस को स्पीड से डिवाइड कर दो, ये आ गया नौ घंटे, ठीक है। और अब उसी डिस्टेंस को कवर करना है किस स्पीड से, पांच स्पीड ज़्यादा से, यानी पैंतालीस से, तो डिवाइड कर दो, कितना आ गया ये, ये तो आठ घंटे आ गया, यानी एक घंटा कम हो गया ना, ना पहले नौ घंटे लगते थे, अब एट एट our लग रहा है, यानी एक घंटा कम लग रहा है भाई। तो यही तो बात है, तो ये हमारा फाइनल ऑप्शन है, ठीक है बच्चों। इस तरह से हमने ये फाइंड आउट कर लिया। देखिए दूसरा मैं ऑप्शन ट्राई कर रहा हूँ, मान लो ये ट्राई कर रहा हूँ, हमारा आंसर पहले तो आ चुका है ये ए, तो मान लो पहले ये स्पीड थी पैंतालीस और तीन सौ साठ किलोमीटर डिस्टेंस कवर करना था, तो कितना टाइम लग रहा था, आठ घंटे। अब कितने लगने चाहिए, सात घंटे लगने चाहिए, एक घंटा कम लगना चाहिए। देखते हैं सात आता नहीं आता। तो तीन सौ साठ को डिवाइड करेंगे, स्पीड अब बढ़ा दी ना, पाँच बढ़ा दी ना, पहले स्पीड क्या थी पैंतालीस थी ना, अब पाँच ऐड करेंगे तो कितनी होगी फिफ्टी। तो आप पाँच से थर्टी सिक्स को डिवाइड करोगे तो ये सेवन पे डिवाइड नहीं हो रहा है, तो ये हमारा ऑप्शन नहीं है, ठीक है। ऐसे आप थर्टी फाइव चेक करोगे ये भी नहीं आएगा, तो हमारा ऑप्शन क्या आया था फोर्टी, ठीक है। आगे समझ में फोर्टी कैसे आया था, थोड़ा और रिपीट कर देता हूँ। तीन सौ साठ किलोमीटर डिस्टेंस किया फोर्टी की स्पीड से, कितने टाइम में, नौ घंटे में। अब उसने स्पीड बढ़ा दी, कितनी बढ़ा दी, पाँच, यानी फोर्टी फाइव कर दी, फोर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर कर दी। तो अब एक घंटा कम लगना चाहिए, बोला इसने एक घंटा कम लगना चाहिए, तो नौ घंटे लगते थे, अब आठ घंटे लगने चाहिए। देखते हैं लगेंगे नहीं लगेंगे। डिस्टेंस तो कितना है वही है अभी तीन सौ साठ, तो फोर्टी फाइव से थ्री सिक्सटी को डिवाइड करोगे तो ये एट are आ रहा है, तो ये हमारा ए फाइनल ऑप्शन है। अब तो आ गया समझ में, ठीक है। नेक्स्ट लेते हैं, एक ट्रेन ट्रैवल कर रही है distance four eighty kilometre at uniform speed. If the speed had been eight kilometre per hour less then it would be taken three hour more to cover the same distance, find the speed of the train. तो सेम क्वेश्चन है, पिछले क्वेश्चन में स्पीड को इंक्रीज कर दिया था तो टाइम कम लग रहा था, एक घंटा कम लग रहा था, और इस क्वेश्चन में स्पीड को क्या किया है, कम किया है, लेस किया है, तो टाइम डेफिनेटली ज़्यादा लगेगा। कितना ज़्यादा लग रहा है, तीन घंटे। तो आप एक्स मेथड से भी कर सकते हो और आंसर से। तो मैं यहाँ पर आपको आंसर से बता रहा हूँ, आप एक्स मेथड से अपने आप कर लेना। देखिए आंसर से कैसे करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन ले रहे thirty two, four eighty kilometre को कवर किया थर्टी टू की स्पीड से, कितने टाइम में कितना आ रहा है भाई, डिवाइड कर रहे कर रहे हैं तो ये आ रहा है फिफ्टीन our, पंद्रह घंटे में कवर किया। ठीक है, अब स्पीड को कम करेंगे तो तीन घंटे ज़्यादा लगेंगे, स्पीड को कम करेंगे तो तीन घंटे ज़्यादा लगेंगे, तो स्पीड कम कर दी भाई, कितनी स्पीड कम करी, आठ, बत्तीस में से आठ लेस करो, कितना आएगा, twenty four kilometre per hour. ठीक है, तो और पन, पहले पंद्रह घंटे लग रहे तो अब तीन घंटे ज़्यादा लगने चाहिए, यानी अट्ठारह घंटे लगने चाहिए। देखते हैं वेरीफाई होती की चीज़ें, डिस्टेंस तो वही है अभी। अब डिवाइड करो, कितना आ रहा है, ये तो ट्वेंटी आ रहा है, ये तो आंसर नहीं है अभी। नेक्स्ट ऑप्शन लेंगे forty eight, four eighty kilometre cover किया फोर्टी एट की स्पीड से, तो टाइम लगा टेन आवर। अब लगना चाहिए तीन घंटे ज़्यादा, यानी तेरह घंटे। देखते हैं आते नहीं आते। स्पीड अब क्या होगी, कम होगी, कितनी कम होगी, एट। तो फोर्टी एट में से एट कम करेंगे चालीस, डिस्टेंस वही होगा चार सौ अस्सी, तो ये कितना आ रहा है अभी, बारह, ये भी ऑप्शन नहीं है। ठीक है, अब हम क्या ट्राई करेंगे, सी सी ऑप्शन ट्राई करेंगे। चालीस की स्पीड से चार सौ अस्सी किलोमीटर डिस्टेंस कवर होता है बारह घंटे में। अब स्पीड डिक्रीज कर दी, आठ किलोमीटर पर आवर कम कर दी, यानी बत्तीस की स्पीड कर दी, तो टाइम कितना ज़्यादा लगेगा, तीन घंटे ज़्यादा लगेगा, यानी बारह घंटे लग रहे थे पहले, तो अब पंद्रह घंटे लगने चाहिए। चेक कर लेते हैं, डिस्टेंस कितना है, चार सौ अस्सी, तो आप बत्तीस से चार सौ अस्सी को डिवाइड करोगे, पंद्रह पे डिवाइड हो रहा है, तो ये वेरीफाई हो रहा है, तो ये सी हमारा क्या है, फाइनल आंसर है भाई। तो इस तरह से आपने कम टाइम में आंसर चॉइस से इस टाइप के क्वेश्चन करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
An express train takes one hour less than a passenger train to travel one thirty two kilometre distance between Mysore and Bangalore without taking into consideration the time they stop at intermediate station. If the average speed of the express train is eleven kilometer per hour more than the, that of the passenger train, find the average speed of the two train. दोनों ट्रेन की एवरेज स्पीड बतानी है अभी। यहाँ पर जो एक्सप्रेस ट्रेन है वो एक घंटा कम टाइम लेती है पैसेंजर ट्रेन से। कितना डिस्टेंस कवर करने में? एक सौ बत्तीस किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने में मैसूर और बेंगलोर के बीच में, ठीक है। और यहाँ पर ये कह रहा है कि without taking into consideration the time they stop at intermediate station, अगर वो स्टॉप पर रुकते हैं वो हमें टाइम काउंट नहीं करना। तो if the average speed of the express train eleven kilometre per hour more than that of the passenger train, find the average speed of the two train. तो कैसे करेंगे? जो पैसेंजर ट्रेन है उसकी स्पीड मान लेते हैं, speed of passenger train x kilometre per hour, और जो एक्सप्रेस ट्रेन है स्पीड ऑफ एक्सप्रेस ट्रेन क्या होगी बच्चों? बोला उसने ग्यारह kilometre per hour more than that of the passenger train, यानी x plus eleven kilometre per hour, ठीक है। और एक्सप्रेस ट्रेन एक घंटा कम टाइम लगाती है, तो टाइम का मेथड यूज करो। टाइम में होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। तो डिस्टेंस क्या है? एक सौ बत्तीस किलोमीटर। तो x passenger train passenger train एक सौ बत्तीस किलोमीटर कवर करेगी एक्स की स्पीड से, टाइम आ जाएगा। और एक्सप्रेस ट्रेन एक सौ बत्तीस किलोमीटर कवर करेगी ज़्यादा स्पीड से, ग्यारह किलोमीटर पर आवर ज़्यादा स्पीड से, यानी एक्स प्लस इलेवन से। कितना कम टाइम लगाएगी वो? एक घंटा कम। एक घंटा कम का मतलब इन टाइम का डिफरेंस कितना? एक घंटा। अगर यहाँ पर दो होता तो मैं यहाँ पर दो लेता भाई, समझ में आ रही बात। अब आपने इसको सोल्व करना है और quadratic इक्वेशन बनानी है, तो मैं थोड़ा डायरेक्ट कर रहा हूँ। एक सौ बत्तीस कॉमन आएगा, x plus eleven minus x, नीचे मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ एल सी एम की, x square plus eleven x equal to one, x x cancel. तो थोड़ा ठीक करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा x square plus eleven x, ठीक है, माइनस में ये जो एक सौ बत्तीस और ग्यारह की मल्टीप्लाई होगी और इसको उधर लेके आएंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो ये आ जाएगा कितना, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री और टू थर्टी फाइव और eleven plus three fourteen equal to zero. ठीक है, अब इसके हमें फैक्टर बनाने हैं। फैक्टर क्या बनेंगे, थोड़ा ऑप्शन से अंदाज़ा भी आ जाता है कि फैक्टर बनने की क्या चांसेस है। तो यहाँ पर अगर मैं थर्टी थ्री और फोर्टी फोर लेता हूँ तो और इसकी मल्टीप्लाई देखिए थर्टी फोर और फोर्टी फोर का डिफरेंस इलेवन आएगा। अगर मैं यहाँ पर माइनस का ये ले लूँ, प्लस का ये ले लूँ, अब थर्टी थ्री और फोर्टी फोर की मल्टीप्लाई ये हमें चेक करनी है कि ये कितनी बननी चाहिए, फोर्टीन फिफ्टी टू। और आप उस तरह से भी बना के कर सकते हो, ऐसे ऐसे। ठीक है, तो इसको फटाफट चेक कर लेते हैं। पहले मैं क्या कर लेता हूँ, फोर्टी फोर को थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा। थर्टी थ्री की टेबल नहीं पता आपको, नहीं याद होगी। थर्टी थ्री फोर जा कितना होता है, one fifty, one thirty two, thirteen carry. Thirty three four जा वन थर्टी टू और थर्टीन आप ऐड करोगे तो कितना बनेगा, कितना बनेगा वन फोर्टी फाइव। यानी ये तो आ रहा है भाई, ये तो वेरीफाई हो रहा है। तो हमारा फाइनल आंसर क्या होगा, फाइनल आंसर होगा प्लस का थर्टी थ्री, ठीक है, माइनस फोर्टी फोर वाला नहीं होगा। आपने अपोजिट लेना है, जब भी आप फाइनल लिखोगे तो आपने अपोजिट साइन लेना है, तो ये तो होगा नहीं क्योंकि स्पीड माइनस में नहीं होती। तो थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री ऑप्शन में दो जगह है भाई, ठीक है। और ये स्पीड किसकी है, ये स्पीड पैसेंजर ट्रेन की है। एक्स किसको माना था, पैसेंजर ट्रेन को, और पैसेंजर ट्रेन की स्पीड क्या है, स्लो है फास्ट ट्रेन से। तो अगर पैसेंजर ट्रेन की स्पीड थर्टी थ्री है तो एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड क्या होगी, इलेवन ज़्यादा होगी। तो फर्स्ट ऑप्शन कैंसिल, क्योंकि थर्टी थ्री में इलेवन ऐड करेंगे ट्वेंटी टू, यहाँ पर ट्वेंटी टू आया हुआ है, फोर्टी फोर आना चाहिए, तो यहाँ पर आया फोर्टी फोर, ठीक है। अगर पैसेंजर ट्रेन की स्पीड थर्टी थ्री है तो एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड क्या होगी, इलेवन किलोमीटर पर आवर ज़्यादा होगी, बोला है भाई, ये बोला है देखो। तो आप थर्टी थ्री में इलेवन ऐड करो कितना बनेगा, फोर्टी फोर। तो बी हमारा राइट आंसर है। या आप एक्स की वैल्यू यहाँ पर रख दो, यहाँ पर रख दो एक्स की वैल्यू, तो ये एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड आ गई forty four kilometre per hour. तो बी हमारा फाइनल ऑप्शन है भाई। तो इस तरह से हमने एक्स मेथड से किया। अब हम करते हैं आंसर चॉइस से। फर्स्ट ऑप्शन लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर बोला कि एक्सप्रेस ट्रेन की जो स्पीड है वो ग्यारह किलोमीटर पर आवर ज़्यादा है किससे, पैसेंजर ट्रेन से। तो पैसेंजर ट्रेन की स्पीड कम होगी, एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर देखिए अगर ये थर्टी थ्री है यहाँ पर स्लो, पहले स्लो स्पीड लो आप, पैसेंजर ट्रेन लो, उसकी स्पीड कम होगी। अगर ये बाईस है तो एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड ग्यारह ज़्यादा होगी, यानी थर्टी थ्री, ये वेरीफाई हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर भी वेरीफाई हो रहा है, थर्टी थ्री है तो दूसरी की स्पीड क्या होगी, ग्यारह ज़्यादा होगी, फोर्टी फोर। यहाँ पर भी वेरीफाई हो रहा है, यानी तीनों तीनों ऑप्शन जो है ए बी सी वो इस चीज़ को वेरीफाई कर रहे हैं। तो हमें और क्या चेक करना होगा, हमें ये चेक करना होगा वन आवर लेस वाला। ये कैसे चेक करेंगे, तो देखिए एक सौ बत्तीस किलोमीटर कवर किया बाईस की स्पीड से, तो कितना टाइम लगा यहाँ पर, कितना लगा, छः घंटे। और ये पैसेंजर ट्रेन ने किया। अगर एक्सप्रेस ट्रेन कवर करे जिसकी स्पीड कितनी है थर्टी थ्री, तो एक घंटा कम लगना चाहिए, यानी पाँच घंटे लगने चाहिए। यहाँ पर छः लग रहा है तो यहाँ पर पाँच घंटे लगने चाहिए। देखते हैं भाई कितना आ रहा है, ये तो चार आ रहा है, ये तो चार घंटे आ रहा है, यानी दो घंटे कम लग रहे हैं, लगना चाहिए कितना, एक घंटा कम। तो फर्स्ट ऑप्शन नहीं है अभी, ठीक है। नेक्स्ट लेंगे बी ऑप्शन, एक सौ बत्तीस किलोमीटर कवर किया पैसेंजर ट्रेन ने थर्टी थ्री की स्पीड से, तो कितना टाइम लगा, चार घंटे, ठीक है। तो एक्सप्रेस ट्रेन को एक घंटा कम लगना चाहिए, यानी तीन घंटे लगने चाहिए। देखते हैं आता नहीं आता है। एक सौ बत्तीस किलोमीटर कवर करवाएंगे, एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड क्या है, क्या है भाई, फोर्टी फोर। तो ये तो आ रहा भाई तीन घंटे, ये तो वेरीफाई हो रहा है, तो ये हमारा बी ऑप्शन फाइनल आंसर होगा भाई। तो इस तरह से आपने इसको भी आंसर चॉइस से ऐसे करना है, ठीक है। Next question, in a class test the sum of Shefali's marks in mathematics and English is thirty. As she got two marks more in mathematics and three marks less in English, the product of their marks should have been two hundred ten. Find her marks in two subject. समझ में आई स्टेटमेंट या नहीं आई? दोबारा देखिए, ये क्लास टेस्ट में क्या है, जो शेफाली के जो मार्क्स आए हैं मैथमेटिक्स और इंग्लिश में, वो टोटल मार्क्स कितने आए हैं, थर्टी। अगर मैथ्स में दो मार्क्स ज़्यादा लेती है और इंग्लिश में तीन मार्क्स कम लेती है, तो उनका प्रोडक्ट कितना बनता है, उनकी मल्टीप्लाई कितनी बनती है, दो सौ दस, टू हंड्रेड टेन। तो दोनों सब्जेक्ट के मार्क्स बताने हैं, मैथ्स और इंग्लिश के। तो देखिए कैसे बताएंगे। यहाँ पर अगर मैथ्स और इंग्लिश में टोटल मार्क्स कितने हैं, थर्टी हैं। मैथ्स का मैंने मान लिया कि मैथ्स में एक्स है, मार्क्स इन मैथमेटिक्स कितने हैं, एक्स, तो मार्क्स इन इंग्लिश क्या होगा, थर्टी माइनस एक्स, सिंपल, ठीक है। अब इसने कहा कि had she got two more marks in maths, तो एक्स में मैथ्स में दो मार्क्स ज़्यादा और three marks less in English, English कितना भाई, थर्टी माइनस एक्स, यानी तीन मार्क्स कम कर दो, तो इनका प्रोडक्ट, इनकी मल्टीप्लाई कितनी है, टू हंड्रेड टेन है, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करनी है भाई, एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, पहले इसे थोड़ा ठीक कर लो, ये थर्टी में से थ्री लेस करोगे कितना बचेगा, twenty seven minus x, twenty seven minus x equal to two hundred ten. तो अब एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, twenty seven x minus x square, फिर टू से multiply fifty four minus two x और यहाँ पर टू हंड्रेड टेन। तो x minus में आया हुआ है तो उसको उस साइड लेके जाओ, तो ये बन गया, मैं सीधा सीधा कर रहा हूँ, एक्स स्क्वायर और यहाँ पर माइनस का ट्वेंटी फाइव एक्स, ठीक है, और यहाँ पर प्लस का कितना आएगा, one hundred fifty six equal to zero. तो हमारे पास जो quadratic equation आई है, x square minus twenty five x plus one hundred fifty six equal to zero. अब इसके फैक्टर बनाने हैं भाई, इसके फैक्टर देखते हैं क्या बनेंगे। ट्वेल्व और थर्टीन की मल्टीप्लाई वन हंड्रेड फिफ्टी six होती है, चेक कर लेना। और ट्वेल्व और थर्टीन का टोटल भी कितना बन रहा है, माइनस का ट्वेंटी फाइव। तो फाइनल आंसर यहाँ पर क्या आ रहा है, प्लस का ट्वेल्व प्लस का थर्टीन, ठीक है। और ये x की वैल्यू आई है, यानी क्या है, मैथ्स में मार्क्स आ गई। तो अब देखिए यहाँ पर x की वैल्यू कितनी आई है, ट्वेल्व और थर्टीन। अब ये अब ये वैल्यू यहाँ पर पुट करते हैं हम, जब x equal to twelve हो तो थर्टी माइनस एक्स कितना होगा, यानी इंग्लिश में मार्क्स कितने आएंगे, कितने आएंगे, अट्ठारह, ठीक है, समझ हमारी बात। इसी तरह जब x equal to thirteen हो तो इंग्लिश में मार्क्स कितने आएंगे, थर्टी माइनस थर्टीन, यानी कितने आएंगे भाई, सेवनटीन, सेवनटीन। तो हमारे पास दो दो ऑप्शन आ रहे हैं, ये देखिए बी ऑप्शन आ रहा है, उसके मैथ्स मैथ्स में बारह मार्क्स हैं तो इंग्लिश में अट्ठारह, ठीक है, जब बारह लिया तो कितना आया, अट्ठारह। और जब थर्टीन लिया मैथ्स के मार्क्स थर्टीन लिया तो कितना आया भाई इंग्लिश में सेवनटीन, यानी बी ऑप्शन भी आ रहा है, सी ऑप्शन भी आ रहा है, तो हमारा आंसर क्या होगा, बोथ बी एंड सी, यानी डी फाइनल आंसर होगा। ठीक है बच्चों, डी हमारा फाइनल आंसर होगा। तो दो दो आंसर आ सकते हैं यहाँ पर। quadratic equation में क्या होता है, दो रूट्स होते हैं भाई, अब ये दोनों ही पॉजिटिव आ गए, ठीक है, नेगेटिव तो नहीं आया कौन सा, दोनों पॉजिटिव आए तो फिर वैल्यू भी दो ही आएंगी, डबल डबल आएंगी। अब इसको आंसर से भी देखो, सबसे पहले मैथ्स और इंग्लिश का टोटल थर्टी होना चाहिए, तो बारह प्लस थर्टीन कितना होता है, twenty five is not equal to thirty, ये ऑप्शन नहीं है। ठीक है, मैथ्स और इंग्लिश का टोटल थर्टी होना चाहिए, तो बी ऑप्शन, बारह और ट्वेल्व और एटीन कितना होता है अभी थर्टी, थर्टीन और सेवन कितना होता है थर्टी, ये तो वेरीफाई हो रहा है। अब दूसरी कंडीशन चेक करते हैं। दूसरी कंडीशन क्या है कि अगर टू मार्क्स मोर हो मैथ्स के अंदर, तो जो शुरू में मैथ्स है ना और बाद में इंग्लिश है, तो आंसर भी उसी हिसाब से बनाए होते हैं कि पहले वाले मार्क्स मैथ्स के होंगे, दूसरे वाले इंग्लिश के। तो देखिए बी ऑप्शन लेता हूं मैं, अगर इसमें दो मार्क्स ऐड कर दूं, ट्वेल्व में टू मार्क्स ऐड कर दूं तो ये फोर्टीन बनेगा, और इंग्लिश वाले एटीन में मैं लेस कर दूं, थ्री मार्क्स लेस आए ना इंग्लिश में, तो अगर मैं एटीन में से थ्री लेस कर दूं फिफ्टीन बनेगा, और फोर्टीन और फिफ्टीन की मल्टीप्लाई कितनी आनी चाहिए दो सौ दस, तो ये आ रही है भाई फिफ्टीन फोर सिक्सटी और fifteen six two hundred ten, ये आ रही है। ठीक है, ये आ रहा है। अगला भी चेक कर लो, क्योंकि यहाँ पर ये डाला हुआ है तो हमें अगला चेक करना पड़ेगा, अगर ये ना होता तो मैं नहीं चेक करता भाई, बी पे ही कर देता। तो अब देखिए मैथ्स में थर्टीन है, अगर दो मार्क्स ज़्यादा आ जाए तो मैथ्स में फिफ्टीन हो गए, इंग्लिश में सेवनटीन है और तीन मार्क्स कम आ जाए इंग्लिश में तो सेवनटीन में से थ्री लेस करेंगे फोर्टीन, तो यहाँ पर फोर्टीन फिफ्टीन की मल्टीप्लाई दो सौ दस है, तो यहाँ पर भी फिफ्टीन फोर्टीन की मल्टीप्लाई क्या होगी दो सौ दस, ये भी वेरीफाई हो रहा है। तो बी और सी दोनों ऑप्शन आ रहे हैं, तो हमारा आंसर क्या होगा डी ऑप्शन। ठीक है, तो इस तरह से मैंने आपको यहाँ पर तकरीबन फोर्टी क्वेश्चन करवाए हैं एम सी क्यू के, और दोनों मेथड से बताए हैं, शॉर्ट मेथड और डिटेल वाला। डिटेल वाले में भी मैंने शॉर्ट किया है, ध्यान रखना इस बात का कि आप उस डिटेल वाले मेथड को अगर आपको राइट करना पड़ रहा है सॉल्यूशन एग्जाम के अंदर, तो वो जो मैंने मेथड करवाया है डिटेल वाला, शॉर्टकट में भी करवाया है quadratic equation को, वो मत अप्लाई करना, आपको नंबर नहीं मिलेगा। आपका जो एक्चुअल मेथड है वही यूज करना जो आपके टीचर ने बताया है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.